Hello students, my YouTube friends, सर्वप्रथम आज मैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूँ। Thank you so much कि आप सभी ने जो है हमारी वीडियो को इस तरह से सपोर्ट किया, देखा, सब्सक्राइबर भी हमारे जिससे कि पूरे हो गए हैं और जो है वाचिंग और जो एक एलिजिबिलिटी होती है कि वन थाउजेंड सब्सक्राइबर होने चाहिए, वन के या वन थाउजेंड, और चार हज़ार घंटा वाचिंग आवर होना चाहिए। तो ये सब मेरे एलिजिबिलिटी पूरी हो गई है। ठीक है, इस समय हमारे पाँच हज़ार घंटे हो गए हैं और दो हज़ार सब्सक्राइबर भी हो गए हैं, दो हज़ार प्लस। तो इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और अब मुझे जैसे ही समय मिलेगा मैं इस चैनल को मोनेटाइज भी करा सकता हूँ, उसमें भेज सकता हूँ मोनेटाइजेशन के लिए। तो आज की वीडियो में हम जो है आपको जो है एक Master Video देने जा रहे हैं जो कि प्रोनाउन से रिलेटेड है। तो प्रोनाउन के हम पार्ट में पढ़ा चुके हैं, अब इसका एक Master Video बना दे रहा हूँ ताकि सभी पार्ट को आप एक साथ रिवीजन कर सकें और आपको बार-बार अलग से सभी वीडियो खोजने की जरूरत प्रोनाउन के बारे में ना पड़े। मिलते हैं, पूरा लेक्चर आप देखिए, पूरे वीडियो देखिए, उसके बाद जो है अगले वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching video. Hello students, आइए आज प्रोनाउन और उसके प्रकार का अध्ययन करते हैं। प्रोनाउन किसे कहते हैं पीछे भी पढ़ चुके हैं, आज पर्सनल प्रोनाउन के बारे में डिटेल से जानते हैं। संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाला शब्द सर्वनाम कहलाता है। प्रोनाउन किसे कहते हैं? Pronoun is a word used in place of a noun. तो पर्सनल प्रोनाउन पुरुषवाचक सर्वनाम इसे किसे कहते हैं, इसके बारे में डिटेल जानते हैं। I, we, you, they, he, she, it, ये सब पर्सनल प्रोनाउन है, कहाँ कहाँ लगता है उसको जानते हैं। Hari is absent, Hari absent मतलब अनुपस्थित है, because he is ill, because Hari is ill, क्योंकि हरी बीमार है। अब यहाँ देखिए वाक्य है हरी बीमार अनुपस्थित है क्योंकि हरी बीमार है, तो ये वाक्य जो है अच्छा नहीं लग रहा। अगर यही वाक्य ऐसे लिख देंगे Hari is absent because he is ill, तो ये वाक्य अच्छा लगेगा। देखिए हरी संज्ञा की पुनरावृत्ति को टालना अधिक अच्छा है, और हम कह सकते हैं ये पुनरावृत्ति जो हरी दो बार आया इसको टालना अधिक अच्छा है, इसके स्थान पर हम कह सकते हैं he is ill. ही किसके लिए आया है? हरी के लिए। तो इस प्रकार से जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किया जाता है वह सर्वनाम कहलाता है। तो यहाँ तक समझ में आ गया कि हाँ सर्वनाम किसे कहते हैं। तो इसलिए परिभाषा भी इसकी संज्ञा के स्थान पर प्रयोग आने वाले शब्द सर्वनाम कहलाता है।
निम्नलिखित वाक्य पढ़िए। I am young, मैं यंग मतलब नवयुवक हूँ, जवान हूँ। You we are young, हम जवान हैं। You are young, they are young, he she it में से कोई भी रहेगा तो is young. तो इस तरह से हम सब्जेक्ट कुछ भी बदल सकते हैं। अकेले अपने लिए कह रहे हैं आई कह सकते हैं, एक आपने ज़्यादा लोगों को मिला रहे हैं तो वी कह सकते हैं, ठीक है। दूसरे के लिए कह रहे हैं यू, कई लोग जो हम ना हम ना आप अन्य लोग हैं तो उनके लिए हम दे करेंगे। ही सी इट, और अन्य लोगों में एक एक लोग हैं तो ही सी के साथ इज़ लगाएंगे, इट के साथ भी इज़ लगाएंगे। कोई वस्तु है या जेंडर जिसका स्पष्ट ना हो लिंग तो उसके लिए भी इट लगाते हैं। ये सब डिटेल में हम पढ़ेंगे, कहाँ इट लगाएंगे, कहाँ क्या लगाएंगे। तो I we you they he she it they को पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। तो इतना याद करना, पुरुषवाचक सर्वनाम यानी पर्सनल प्रोनाउन में कौन कौन से शब्द आते हैं, I we you they he she it they. तो इसका ज्ञान इसलिए भी जरूरी है क्योंकि एक्टिव पैसिव में भी इनका प्रयोग होता है, इनका ऑब्जेक्टिव केस प्रयोग किया जाता है। Passive voice sorry indirect speech में भी इनको बदला जाता है, first person pronoun I we और ठीक है, इनमें चेंजिंग किया जाता है सेकंड पर्सन यूज और उससे बनने वाले शब्द को बाकी थर्ड में चेंज नहीं किया जाता। ये सब जानना बहुत ज़रूरी है। तो अब देखते हैं पुरुषवाचक सर्वनाम में कौन कौन आते हैं, बात करने वाला, बात सुनने वाला और जिसके विषय में बात की जाए, ठीक है। तो आई वी सर्वनामों को पुरुषवाचक उत्तम पुरुष कहते हैं। उत्तम पुरुष माने ठीक है फर्स्ट पर्सन कहते हैं। फर्स्ट पर्सन मतलब यहाँ पहला व्यक्ति नहीं होगा, उत्तम पुरुष ग्रामर की भाषा में, क्योंकि ये शब्द बात करने वाले के बोधक हैं। यानी कि फर्स्ट पर्सन का प्रयोग यानी कि आई भी जो उसके फर्स्ट पर्सन बात करने वाले का बोधक है, यानी करने वाले के लिए प्रयोग किया जाता है। यू जो है पुरुषवाचक मध्यम पुरुष, मध्यम पुरुष माने सेकंड पर्सन कहते हैं, मतलब जिससे बात की जा रही है, ठीक है। यह एक शब्द या एक व्यक्ति या व्यक्तियों का बोध कराता है, मतलब किसी एक से जिससे हम बात कर रहे हैं उसके लिए हम पुरुषवाचक मध्यम पुरुष यानी कि सेकंड पर्सन का प्रयोग करते हैं। यू का प्रयोग एक वचन या बहुवचन दोनों होता है, मतलब इसमें ऐसे भी सकते हैं यू एक लोगों से बात कर रहे हैं तो एक वचन हो गया, तो एक से ज़्यादा लोगों के लिए भी हम कह सकते हैं तुम लोग अपना काम करो या तुम अपना काम करो, तो बहुवचन भी हो जाता है यू, एक वचन बहुवचन दोनों प्रयोग होता है। और ही सीट दे सर्वनाम को अन्य पुरुष कहते हैं क्योंकि ये उस व्यक्ति या व्यक्तियों का बोध कराते हैं जिनके विषय में बात की जाती है। यद्यपि इट उस वस्तु का बोधक है जिसके विषय में बात की जाती है, फिर भी इसे personal pronoun of the time कहा जाता है। मतलब इट जो है उस वस्तु वस्तु के लिए लगता है जिसके विषय में बात की जाती है, तो फिर भी इसके लिए हम थर्ड पर्सन का प्रयोग इसको मानते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम अन्य पुरुषवाचक पुरुष वास्तव में संकेतवाचक विशेषण भी होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम हमेशा प्रोनाउन का ही काम नहीं करते, ये विशेषण भी होते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे विशेषण और प्रोनाउन होते हैं, दोनों बारीकी समझते हैं।
पुरुषवाचक सर्वनामों के रूप, फॉर्म्स ऑफ पर्सनल प्रोनाउन। अब इसमें देखिए उत्तम पुरुष फर्स्ट पर्सन जिसको कहते हैं, तो फर्स्ट पर्सन जैसे एक वचन, ये यहाँ देखिए जो लिखे गए एक वचन है या बहुवचन है, तो इसमें के तीन कारक कारक होते हैं। कर्ता कारक जिसको नॉमिनेटिव केस कहते हैं, पजेसिव केस संबंध कारक, कर्म कारक को ऑब्जेक्टिव केस भी कहते हैं और एक्यूजेटिव केस भी कहते हैं। तो और नॉमिनेटिव को आप सब्जेक्टिव केस भी कहते हैं, एक्यूजेटिव को ऑब्जेक्टिव भी कहते हैं। तो इसमें शब्द आई है बहुवचन, ठीक है, ये प्लूरल जो है वी होता है। आई से बनने वाले शब्द माई, माइन, मी है और वी से बनने वाले आवर, आवर्स, अस हैं। मध्यम पुरुष में क्या है, यू है, ठीक है, कर्ता कारक है और संबंध कारक योर या योर्स होता है, कर्म कारक इसका यू होता है। अन्य पुरुष यानी थर्ड पर्सन में देखिए ही है, ही, ही से बनने वाले शब्द his, him है, हिज जो आपका संबंध कारक है, हिम ऑब्जेक्टिव कारक। फेमिनिन में यानी कि स्त्रीलिंग में जैसे सी, हर, हर्स, ठीक है, it, it's, it's, neuter है, न्यूटर मतलब न पुंसक न तो पुरुष न स्त्री। ऑल जेंडर्स में सभी को मिला के, जैसे लड़के हों या लड़की हों, कोई भी हो या वस्तु हो, सबको मिला के जो है लड़की या लड़की सबकी सभी के लिए दे लगाते हैं, देयर्स, there, them, ये सारे शब्द इनसे बने। नोटिया देखेंगे पुरुषवाचक सर्वनामों में अधिकांश के संबंध रूप कारक दो रूप हैं, जैसे my, our, your, her, their को संबोधित विशेषण कहते हैं। संबोधित संबंधवाचक विशेषण मतलब पजेसिव एडजेक्टिव, मतलब इतना ध्यान देना, my, our, your, her, their, जिनमें देखिए यस नहीं जुड़ा रहता है, जिसमें देयर्स में यस जुड़ा रहता है, ठीक, योर में यस जुड़ा है, तो ये सभी नहीं, ठीक, तो उसको हम क्या कहते हैं, पजेसिव एडजेक्टिव कहते हैं, क्योंकि संज्ञाओं के साथ इनका प्रयोग होता है। क्यों पजेसिव एडजेक्टिव कहते हैं? संज्ञा के साथ इनका प्रयोग होता है, ये विशेषण का कार्य करते हैं। अब जैसे नाउन, जो नाउन के विशेषता बतलाता है उससे हम क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। एडजेक्टिव परिभाषा ये नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बतलाने वाले को एडजेक्टिव कहते हैं। तो बुक के पहले देखिए माई आया है, तो my book किसकी बुक, मेरी किताब। तो बुक की विशेषता बतला रहा है, माई इसमें एडजेक्टिव है, your adjective है, हर एडजेक्टिव है, क्योंकि ये जब इतना जान लीजिए नाउन से पहले आते हैं इसलिए हम इनको पजेसिव एडजेक्टिव कहते हैं। अगर यही ठीक है, अभी बताएंगे प्रोनाउन की जगह भी कैसे आता है। माई मीन्स मेरा, कि नाउन्स पहले आ गया तो मेरा का अंग्रेजी माई हो गया। अब यही देखिए नीचे वाक्य जो लिखे गए हैं, this book is mine, यह किताब मेरी है, तो यहाँ माइन मीन्स यहाँ भी मेरा होगा और वहाँ भी मेरा होगा, माई मीन्स, लेकिन वहाँ नाउन से पहले आया इसलिए वो एडजेक्टिव है। यहाँ माइन माने मेरा तब होगा जब इसके साथ कोई नाउन नहीं आएगा, यानी कि नाउन नहीं आना है तो मेरा अंग्रेजी माइन लिखा जाएगा, ठीक है। ये पजेसिव प्रोनाउन है, ये पजेसिव एडजेक्टिव। ये चीज़ देखिए नोट टू में हिज का शब्द प्रयोग विशेषण सर्वनाम दोनों की तरह प्रयोग होता है। जैसे देखिए this is his book, यहाँ विशेषण है नाउन पहले, this book is his, यह किताब उसकी है, दोनों का अर्थ होगा उसकी, लेकिन यह इसके यह नाउन जो है अगर पहले आ जाता है तो बाद में इसके साथ नाउन की जरूरत नहीं पड़ती तो वो प्रोनाउन हो जाता है।
अब दिस बुक इज़ माइन, यह किताब मेरी है, नाउन पहले आ गया बाद में नहीं आया तो ये आपका हो गया pronoun. These books are yours, yours आ गया, इसके साथ नाउन नहीं आया है तो ये प्रोनाउन है। दैट बुक इज हर्स, इसके साथ भी नाउन नहीं आया, नाउन पहले भले आ जाए लेकिन बाद में ना आए तो प्रोनाउन है। The idea of yours, yours के साथ भी नाउन नहीं आया है, योर्स मतलब तुम्हारा, तुम्हारा मतलब तुम्हारा विचार, तो ये भी पजेसिव आपका प्रोनाउन ही है। अन्य पुरुष सर्वनाम के तीन जेंडर हैं, masculine, feminine, neuter. He, she, it. It बेजा सर्वनाम का प्रयोग निम्नलिखित रूप में होता है। कहाँ कहाँ होता है इट का प्रयोग? हियर बेजान वस्तुओं के लिए, जैसे हियर इज योर बुक, यहाँ तुम्हारी किताब है, यानी यह लो तुम्हारी किताब। टेक इट अवे, इसे ले लो, लेके जाओ, टेक इट अवे। इट के मतलब बुक के लिए लगा है तो निर्जीव है तो इट लगेगा। और कहाँ लगता है इट? जानवरों के लिए, जब तक कि हम स्पष्ट रूप से यह ना कह सकें कि जानवर नर या मादा हो, उसका मतलब जेंडर ना क्लियर हो तो भी हम लगाते हैं इट। जैसे देखते हैं यहाँ देखिए, he loves his dog and can not do without, वो अपने कुत्ते से प्रेम करता है और इसके बिना नहीं रह सकता। अब यहाँ क्या इट किसके लगा है? कुत्ते के लिए लगा। The horse fell and broke, ठीक है, इट्स लेग। तो यहाँ क्या है, द हार्स फेल, घोड़ा गिरा एंड इस ब्रोक, सॉरी ब्रोक मीन्स तोड़ लिया, इट्स लेग माने अपना पैर, तो घोड़ा गिरा और अपना पैर तोड़ लिया। तब यहाँ पे घोड़ा का मतलब जेंडर क्लियर है नहीं, घोड़ा है कि घोड़ी है, तो केवल हार्स शब्द आया है। मेयर मीन्स वैसे ही स्पेशल होता है घोड़ी के लिए। तो अब यहाँ जानवर के लिए भी हम क्या लगाए हैं, इट्स लगाए हैं। ये ना सोचो छोटा बड़ा हो जानवर या बड़ा हो, किसी के लिए भी हम इट लगा देते हैं। वैसे जब पालतू का सेंस रहता है तो जेंडर क्लियर रहता है, तभी हम हिज या हर का प्रयोग कर सकते हैं। छोटे बच्चे के लिए जब तक कि हम स्पष्ट रूप से उसके लिंग के विषय में ना कहें, जब हमको पता नहीं कि लड़का है कि लड़का है लड़की है, केवल इतना पता है बच्चा है, तो हम इट का ही प्रयोग करेंगे। जैसे when I saw the child, जब मैं बच्चे को देखा, इट वाज क्राइंग, तो यह रो, वह रो रहा था। तो अब वह बच्चा क्या है, लड़का है लड़की, क्लियर नहीं। The baby has taken its clothes, बच्चा अपना कपड़ा टॉर्न, सॉरी टॉर्न मीन्स फाड़ना, टी ओ आर एन, बच्चा अपना कपड़ा फाड़ दिया है। तो यहाँ यह भी नहीं क्लियर है कि बच्चा लड़का है लड़की है, केवल हम देख के उसको बता दे रहे हैं, तो यहाँ भी इट्स लगेगा। किसी पहले कहे गए कथन के बारे में, पहले कहे गए कथन के बारे में, जैसे he is telling what is not true, वह वही बता रहा जो सही नहीं है, ठीक है। एज ही नोज इट, जैसा कि वह इसे जानता है। इट मतलब इसे, यह किसके लिए लगा है, मतलब जो वह बता रहा है, ठीक है, तो इसलिए इट का प्रयोग हुआ। ही डिजर्व हिज Punishment as he knew it, वह अपने दंड के डिजर्व मतलब योग्य था, एज ही न्यू it जैसा कि वह इसे जानता था, इसे मतलब जिसके वह योग्य था। तो इस तरह से कहीं भी बात के लिए भी इट लगता है। टू बी क्रिया से पूर्व अस्थायी क्षणिक उद्देश्य के रूप में जब वास्तविक उद्देश्य बाद में आए, जैसे टू बी मतलब is am are was were, जब इनके बाद ठीक है I N G नहीं आता तो इनको टू बी क्रिया कहते हैं। It is easy to find fault मतलब दोष, फाइंड फॉल्ट माने दोष निकालना, दोष निकालना आसान होता है, it is easy आसान होता है। अब इसमें इट लगा दिए हैं क्योंकि वास्तविक उद्देश्य तो दोष निकालना बाद में बताया गया है, इसलिए। अब इसको ऐसे भी कह सकते find to find fault is easy, दोष निकालना आसान होता है। तो इस बात को अगर बाद वाला उद्देश्य को पहले ले आएंगे तो ये इट हट जाएगा, ठीक है। दोनों तरीके से वाक्य लिख सकते हैं। इस तरह से आगे भी वाक्य हैं, it is doubtful whether he will come, तो इसको ऐसे भी सकते हैं his arrival is doubtful, it is certain that you are wrong, तो your being wrong is certain, ऐसे भी कह सकते हैं इसको। बाद में आने वाला संज्ञा या सर्वनाम पर बल देने के लिए, बल मतलब जोर देने के लिए, जैसे it was you, यह आप ही थे, who began the quarrel, जिसने झगड़ा शुरू किया। इसको शार्ट में से आपने ही तो झगड़ा शुरू किया, इस तरह से बात जो पर जोर देने के लिए इट का प्रयोग होता है। It was you who, it was I who, ठीक है। फर्स्ट प्रोटेस्टेड, यह मैं था जिसने पहले विरोध किया। इसको ऐसे लिख सकते हैं, मैंने ही तो पहले विरोध किया। इस तरह से बात पर जोर देने के लिए मैंने ही, आप ही, वह ही, या यह आप थे या तुम थे, ये सब कहने के लिए इट लगाते हैं। व्यक्ति से संबंध न रखने वाली भाववाचक क्रिया के अनिश्चित कर्ता की तरह, जैसे it rains, बारिश हो, होती है, तो यहाँ व्यक्ति से संबंध नहीं रखा जा रहा है, यानी प्राकृतिक चीज़ें होती हैं जैसे जाड़ा, गर्मी, मौसम, समय, दूरी, इनके लिए भी इट लगता है सब्जेक्ट के रूप में। It snows माने बर्फ़ पड़ती है, it thunders बादल गरजता है, तो लगा देते हैं इस तरह से मौसम बताने के लिए। It rain मतलब बारिश होती है, तो इसको देखिए it rains का तात्पर्य क्या है, the rain rains, Varsha rains माने बरसती है, तो ये नाउन है, ये नाउन है, लेकिन दो बार रेन ना लिख के हम इट लगा देते हैं। मौसम या समय के बारे में कहने के लिए इट लगाते हैं। It is fine, it is winter, मतलब it's fine माने सुंदर है, जा, विंटर जाड़ा है, it is ten O clock दस बजे, ऐसे स्थानों पर सब्जेक्ट के रूप में इट लगा देते हैं। चूँकि किसी संज्ञा के स्थान पर पुरुषवाचक का प्रयोग किया जाता है, अतः इनका लिंग वचन पुरुष भी उसी संज्ञा का होना चाहिए। मतलब जिस, जिस नाउन के लिए जो है हम प्रोनाउन लगाएंगे उसी नाउन से रिलेटेड प्रोनाउन भी होना चाहिए। जैसे Ram is a kind boy, Ram एक दयालु लड़की है, तो he has lent his bicycle to Govind, वह गोविंद को अपनी साइकिल दिया है, तो ही किसके लगा, राम के लिए, तो इसलिए हिज लगाएं। दूसरे में देखिए सीता है, सीता के लिए सी लगाएंगे। Those beggars वे भिखारी, कई भिखारी हैं, दे लगाएंगे। जब कोई सर्वनाम समूहवाचक के स्थान पर प्रयोग किया जाता है तो वह एक वचन नपुंसक में होगा, यदि समूहवाचक संज्ञा पूरे समुदाय का बोध हो, ठीक है।
जैसे मतलब समूहवाचक संज्ञा यानी कलेक्टिव नाउन के लिए हम एक वचन में नपुंसक लेंगे, यानी कि इट का ही प्रयोग करेंगे, ठीक है, पूरे समुदाय का बोध हो जब उससे तब। देखिए समुदाय का भी बोध होता है और कभी-कभी समूह के व्यक्तियों का भी बोध होता है। तो समुदाय का बोध रहेगा तो इट लगेगा, समूह के व्यक्तियों के लिए जो है बहुवचन लगेगा, जैसे देर वगैरह। अभी देखेंगे एग्जाम्पल, पहले हम पूरे समुदाय वाला उदाहरण देखते हैं। The army had to suffer, army मतलब फौज या सेना, सेना को सफ़र करना पड़ा, टेरिबल भयंकर, ठीक है, प्राइवेशंस इन इट्स मार्च। अब यहाँ क्या है, इन इट्स माने अपने, तो आर्मी के लिए क्या लगा, इट्स लगा। दूसरे में देखिए द फ्लीट, फ्लीट मतलब जहाजी बेड़ा, विल रीच इट्स. अब यहाँ जहाजी बेड़ा मतलब फ्लीट मतलब जहाज़ों का समूह होता है, तो ये भी पूरे समूह को बता, फ्लीट के साथ देखिए यहाँ इट्स लगा है। The crew माने, ठीक है, भी समूह होता है, नाविकों के समूह, क्रू के साथ भी इट्स देखिए लगा है। A after a few minutes the jury, jury मतलब क्या होता है, न्यायाधीशों के समूह को ज्यूरी कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अयोध्या मामले में पांच जज मिलकर फैसला दिए थे, तो उनको जूरी कहते हैं, उन समूह को, पांचों को। इट्स लगा इसके साथ भी। यदि समूहवाचक संज्ञा पूरे व्यक्तियों के समूह के व्यक्तियों का पृथक बोध कराएं तो प्रयोग होने वाला सर्वनाम बहुवचन हो। पृथक मतलब अलग अलग, जैसे जूरी नहीं, जूरी के व्यक्तियों ने, ठीक है, इस तरह से वही अर्थ आएगा, तो हम देर लगाएंगे। चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ है the jury were divided in their opinions. अब यहाँ जूरी मतलब न्यायाधीशों के समूह है, वर डिवाइडेड, वो बट गए थे इन their opinion अपनी राय में। अब यहाँ जूरी थोड़ी समिति थोड़ी बटेगी, समिति के लोग ही बटेंगे, सॉरी जूरी का मतलब होता है न्यायाधीशों का समूह, कमेटी में समिति होता है नीचे। तो न्यायाधीश थोड़ न्यायाधीशों का समूह मतलब न्यायाधीश के समूह में जितने लोग व्यक्ति थे, जूरी, जूरी के व्यक्तियों के their opinions अपने राय क्या थी, डिवाइडेड, बंट गई थी। तो कहीं भी जूरी या कमेटी के साथ डिवाइडेड आएगा तो इतना क्लियर जान लीजिए, उसे समझ लीजिएगा कि बंट रहे हैं तो व्यक्ति ही बटेंगे, समिति तो एक समिति होती है तो वो तो बटेगी नहीं, उसके व्यक्ति ही बटेंगे, तो इसलिए तब जूरी के साथ देर लगेगा। यहाँ committee decided the matter without leaving their seats, committee अपनी सीट को छोड़ने के मामले में, ठीक है, बिना, देखिए कमेटी का मतलब क्या, कमेटी के लोग, समिति के लोग, समिति के लोग जो हैं डिसाइडेड निश्चय कर लिए the matter मामले पर, विदाउट लिविंग बिना छोड़े their seats अपनी सीट, समिति के लोग अपनी सीट को छोड़े बिना मामले का निर्णय कर लिए। तो यहाँ लोग ही का सेंस आ रहा है तो इसलिए देर लगेगा। तो इतना ध्यान देना इनके साथ जो है जूरी कमेटी देर लगेगा तो आप जान लीजिएगा, अगर आप इतना समझ पाइए तो आप देर लगेगा तो जान लीजिए बट रहे हैं, अगर लेकिन आपको देर की जगह हिज लिखा गया है या इट्स, इट्स लिखा गया है तो अब गलत रहेगा। यहाँ डिवाइडेड बता देगा आपको, ठीक है। देखिए यहाँ डिसाइडेड है, ठीक है, डिसाइड कर रहे हैं तो लोग ही करेंगे, कमेटी तो अपने आप कर नहीं ले, कमेटी के लोग ही करेंगे। डिस डिवाइड या डिसाइड आया तो उसके साथ देर लगेगी। जब दो एक वचन, दो या अधिक एक वचन संज्ञा एंड से जोड़ी हो तो उनके लिए प्रयोग किया जाने वाला सर्वनाम बहुवचन होगा। यहाँ राम एंड हरि, राम और हरि वर्ग हर कठिन परिश्रम किए तो दो लोग हैं राम हरि, तो इसलिए दे लगा। इसमें भी सीता सावित्री दो लोग हैं, दे लगेगा। एंड से जोड़े गए एक ही व्यक्ति या वस्तु को सूचित करे। कभी कभी होता है एंड से जोड़े भले लेकिन एक ही व्यक्ति को सूचित कर रहा है तो एक वचन लगेगा प्रोनाउन। जैसे example, the secretary and treasurer is negligent of his duty. Secretary और ट्रेजरर मतलब खजांची अपने कर्तव्य से नेग्लिजेंट माने लापरवाह। तो यहाँ क्या है, सेक्रेटरी और खजांची एक ही लोग हैं तो इसलिए इज लगा है, ठीक है। ट्रेजर मीन्स खजाना, खजाना मालिक वही खजांची। अब यहाँ कैसे जानेंगे हम एक लोग हैं, इसका ट्रिक जान लीजिए। दो लोग का नाम दिया रहेगा पोजीशन, ठीक है, तो सेक्रेटरी ट्रेजरर, लेकिन दो, दोनों पहले आर्टिकल नहीं है, केवल पहले एक नाउन शुरुआत वाले इसके पहले लगे, तो इसका मतलब एक ही लोग हैं, दो पदों पर हैं, ठीक है। अगर यही दोनों पहले द लग जाएगा तो इसका मतलब दो लोग हैं, तब यहाँ तो आपका here there ही लगता और इसका आर हो जाता, ठीक। इस तरह से दोनों पहले अगर द लगेगा इस, ये तो ये बताता है कि दो लोग हैं, एक के पहले एक वचन है, एक ही लोग हैं, इसलिए एक वचन की वर्ब और प्रोनाउन लगेगा। जब दो एक वचन के एंड से जोड़े हैं, पहले ईच एवरी आएगा उनके पहले आया तो भी एक वचन का नाउन या प्रोनाउन लगेगा, जैसे एवरी सोल्जर एवरी सेलर, तो एवरी माने प्रत्येक, ईच माने प्रत्येक। तो यहाँ इनके साथ एक वचन का देखिए नाउन लगा है तो इसलिए वाज, वाज लगेगा, हिज लगेगा, यानी एक वचन की वर्ब और प्रोनाउन। इसी तरह से दो अधिक एक वचन संज्ञा आइदर are neither nor are से जोड़ी जाए तो सर्वनाम एक वचन में होगा। जैसे राम आर हरि, राम या Hari must lend his hand, ठीक है। अब यहाँ क्या है कि राम या हरि आर से जोड़ा गया तो इसलिए एक वचन का प्रोनाउन लगा। Either Sita or Amina, either or से देखिए जोड़ा गया एक वचन की नाउन तो भी हर लगेगा, ठीक है। जेंडर है ये फेमिनिन है इसलिए हर लगा। नादर अब्दुल नार करीम, यहाँ भी हिज लगा क्योंकि एक वचन क्या है। जब एक वचन बहुवचन दोनों की जैसे संज्ञा अगर आ गए आर नार ये सब या आइदर are इनसे जोड़ा जाए तो सर्वनाम बहुवचन में होगा। जैसे either manager or his assistants, तो अब यहाँ असिस्टेंट्स क्या है, बहुवचन है, ये भले एक वचन है तो ये बहुवचन वाला बाद में आता है, एक वचन वाला पहले, अगर दोनों आते हैं तो एक वचन बहुवचन, तो बाद वाले के अनुसार हम क्या कर लेंगे, देर लगा देंगे, और इज एम आर रहेगा तो आर लगाएंगे। यदि कोई भिन्न भिन्न पुरुष या एक या अधिक संज्ञा या सर्वनाम को सूचित करे तो वह अन्य पुरुष के बजाय उत्तम पुरुष बहुवचन में होगा तो अधिक उचित होगा। एग्जाम्पल you and I, मतलब एक पर से ज़्यादा, जैसे first person, second person, third person, इन दोनों में से, इन तीनों में से, ठीक है, कम से कम दो, तो दो रहेंगे तो करना क्या है, प्रोनाउन कौन सा लगेगा उसको देखिए। जैसे ये देखिए सेकंड पर्सन you है, यू के साथ आई फर्स्ट पर्सन है, तो यू के साथ कभी भी आई रहेगा तो उसके साथ आवर लगेगा अपना अंग्रेजी में, तुम और मैं अपना कर्तव्य कर चुके हैं, आवर लगेगा, ये नहीं कि माई कर दो, गलत हो जाएगा। अब देखिए you second person के साथ, यानी कि हरी थर्ड पर्सन है, किसी का नाम हो या कुछ भी हो, तो यू के साथ थर्ड पर्सन रहेगा तो आपको योर करना पड़ेगा अपना अंग्रेज, अपना के अंग्रेजी, you and Hari have idled away your time, तुम और हरी अपना समय बर्बाद किए। शिष्ट व्यवहार का ध्यान रखते हुए, शिष्ट व्यवहार का मतलब you and I कहना चाहिए हमको, ना कि आई एंड you. क्यों? क्योंकि ग्रामर के एक रूल है, आपको उसको याद करना। ये दो सौ इकतीस संख्या है, दो सौ इकतीस का मतलब पहले सेकंड पर्सन हमको लिखना चाहिए, फिर थर्ड पर्सन, फिर फर्स्ट पर्सन। इसीलिए जो है यू पहले सेकंड है तब लिखना चाहिए, फिर फर्स्ट। अगर फर्स्ट नहीं है तो थर्ड लिख दो। थर्ड में जैसे कि ही सीट है, अगर ही सीट नहीं है तो किसी का नाम जो है नाउन भी थर्ड पर्सन ही माना जाता है, क्योंकि नाउन भी किसी ही सीट दे के बदले में ही आता है। तो इस तरह से आप इसको देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ सेकंड नहीं है, थर्ड आ गया, फिर फर्स्ट आ गया, सेकंड है, ठीक है, थर्ड आ गया, थर्ड, थर्ड है क्योंकि सेकंड नहीं है, थर्ड फिर फर्स्ट, इस तरह से लिखा जाता है। देखिए आगे है ही सी it दे पुरुषवाचक सर्वनामों प्रत्येक का कर्मवाचक के रूप होते हैं, मी हिम हर, ये सब देखिए ऑब्जेक्टिव केस जान ही रहे हैं। कर्मवाचक में सब जब सर्वनाम समुच्चय बोधक एंड are द्वारा किसी अन्य के साथ जोड़ दिया जाता है तब मी के स्थान पर आई के प्रयोग करने की शुद्धि प्राय पाई जाती है। इसे कर्मवाचक में जैसे ऑब्जेक्ट के स्थान पर अगर जोड़ के एंड से लिखा गया तो ऑब्जेक्ट लिखा जाता है। देखते हैं the presents are for you, presents माने उपहार, उपहार तुम्हारे लिए एंड मी और मेरे लिए। अब यहाँ आई अगर लिख देंगे नॉट आई, मतलब आई नहीं लिखना नहीं तो गलत हो जाएगा। जैसे अब आर क्या है, वर्ब है, ठीक है, अब किसके लिए, तुम्हारे लिए, ये ऑब्जेक्ट की जगह आ रहा है तो ऑब्जेक्टिव केस लिखना है ना। My uncle asked my brother and me, uncle asked, अब आस्क्ड वर्ब है तो my brother object है, मी ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ आई का प्रयोग गलत हो जाएगा। निम्नलिखित वाक्य में बट का प्रयोग प्रीपोजिशन की तरह हुआ, बट का प्रयोग कंजक्शन के बजाय प्रीपोजिशन की तरह ही होता है। जैसे nobody will help you, कोई आदमी तुम्हारी सहायता नहीं करेगा, बट, बट माने होता है के सिवाय, जब प्रीपोजिशन के अर्थ में होता है के सिवाय या सिर्फ, मी माने मेरे, मेरे सिवाय तुम्हारी सहायता कोई नहीं करेगा। तो यहाँ बट प्रीपोजिशन है तो प्रीपोजिशन के बाद भी हमेशा ऑब्जेक्टिव के साथ है, इसलिए मी का प्रयोग होगा यहाँ सही, आई का प्रयोग गलत हो जाएगा। इस तरह बट के बाद आप एक्यूजेटिव के का प्रयोग करते समय सावधानी रखना चाहिए, नहीं तो आप सोचें कंजक्शन है तो आई सही गलत। कंजक्शन कैसे है, तब आप सब्जेक्ट के बाद वर्ब भी नहीं आया है तो कंजक्शन नहीं है, ये प्रीपोजिशन है, ठीक। और नो बॉडी के साथ के सिवाय अंग्रेजी then नहीं आता है, बट ही आता है, क्लियर।
तो इस तरह से ये सभी पर्सनल प्रोनाउन की विशेष जानकारियाँ थी। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब अगले वीडियो में आपको पर्सनल प्रोनाउन के अलावा और जो प्रोनाउन हैं उसके बारे में चर्चा किया जाएगा। निजवाचक यानी कि reflexive pronoun, emphatic pronoun, demonstrative, indefinite, distributive, सब तमाम प्रोनाउन जो हैं सबकी चर्चा आपको तरह से विस्तार से किया जाएगा। उसके बाद जो है आप इसकी प्रैक्टिस भी करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें ऐसे ही, ताकि रोज़ आपको अच्छे से अच्छी जो है ग्रामर की वीडियो समय से मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Hello students, welcome to RM English classes. आइए आज प्रोनाउन का अगला पार्ट देखते हैं। आज की वीडियो में हम देखेंगे निजवाचक और बलात्मक सर्वनाम, जिसको इंग्लिश में कहते हैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन और एम्फेटिक प्रोनाउन। रिफ्लेक्सिव या एम्फेटिक, तो ये दोनों प्रोनाउन एक साथ पढ़ेंगे। तो पहले रिफ्लेक्सिव देखेंगे फिर एम्फेटिक देखेंगे। अब ये देखते हैं, इसके पहले हम पर्सनल प्रोनाउन पढ़ चुके हैं, फिर निज रिफ्लेक्सिव और एम्फेटिक पढ़ेंगे। इसके बाद और भी प्रोनाउन जितने काइंड्स हैं सब पढ़ेंगे वन बाय वन। तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन किसे कहते हैं, पहले इसके बारे में देखते हैं। देखिए, जब my, your, him, her, it के साथ सेल्फ तथा our, your, them के साथ सेल्फ जोड़ा जाता है तो संयुक्त पुरुषवाचक सर्वनाम बनते हैं। संयुक्त मतलब से इकट्ठा मिल के बनते हैं, संयुक्त पर्सनल प्रोनाउन बनते हैं। अब ये भी आपको जानकारी के लिए जानकारी होना चाहिए कि कंपाउंड पर्सनल प्रोनाउन किस कैसे बनते हैं, तो सेल्फ या सेल्फ जोड़कर जो बनते हैं उसको कंपाउंड पर्सनल प्रोनाउन कहते हैं। इन सर्वनाम सर्वनामों को निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जब उद्देश्य द्वारा किया हुआ कार्य किसी दूसरे पर न पड़कर अपने पर पड़ता है, तो यानी कि निजवाचक सर्वनाम किसे कहते हैं, तो इसके सिंपली परिभाषा होगी, जब उद्देश्य द्वारा किया हुआ कार्य किसी दूसरे पर न पड़कर अपने पर पड़ता है तो उसे हम क्या कहते हैं, निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। ठीक है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहते हैं। ठीक है, इन सर्वनामों को निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। किन्हें? जब उद्देश्य द्वारा किया गया कार्य किसी दूसरे पर न पड़कर अपने पर पड़ता है। निज माने क्या होता है? निज माने स्वयं, खुद, जैसे कहते हैं ना निजी है मेरा, खुद का है, स्वयं का है। तो यही इतना याद करना है। कर, जब उद्देश्य, उद्देश्य मिस करता है, कर्ता द्वारा किया गया कार्य किसी दूसरे पर न पड़कर अपने पर ही पड़ता है तो उसे हम निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। तो अब एक बात आपको यह जानना है कि निजवाचक सर्वनाम बनते कैसे हैं। तो निजवाचक सर्वनाम जो होते हैं, my, your, him, her, it, इतने शब्द जो हैं इनमें सेल्फ जोड़ के बनता है, और our, your, them इनमें सेल्फ जोड़ के बनता है। अब आपको एक बात ध्यान ध्यान देना है कि योर के साथ देखिए सेल्फ भी जुड़ा है, योर के साथ सेल्फ भी जुड़ा है। क्यों? क्योंकि यू एक वचन बहुवचन दोनों में प्रयोग होता है। जैसे तुम अपना काम करो, एक लोगों को फिक्स you do your work yourself, तुम अपना काम स्वयं करो, तुम लोग अपना काम स्वयं करो। ठीक है, यू Do your work yourself, ठीक है। तो यू के साथ योर सेल्फ भी लग सकता है, your self भी लगता है, क्योंकि एक वचन बहुवचन दोनों प्रयोग होता है। तो एक वचन में हम सेल्फ जोड़ते हैं और बहुवचन में क्या जोड़ते हैं, सेल्फ। वैसे भी जान लीजिए सेल्फ जो है इसका बहुवचन जो है सेल्फ जो होता है। क्यों? जैसे भी मतलब कोई भी शब्द रहता है यफ उसका बहुवचन बनाने के लिए भी ई एस कर देते हैं। जैसे ठीक है काफ, काफ मीन्स बछड़ा, तो इसका बहुवचन बनाएंगे क्या होगा, C A L V E S, बहुत से बछड़े। इसी तरह से थीफ का थीव्स हो जाता है। तो इसलिए तो पर्सनल प्रोनाउन से ही ये इरिफ्लेक्सिव प्रोनाउन बनते हैं, एक वचन में सेल्फ, बहुवचन में सेल्फ जोड़कर। ये बातें क्लियर हुई, इतना ही आपको जानना है। और परिभाषा क्या है कि निजवाचक सर्वनाम उसे कहते हैं जब उद्देश्य द्वारा किया गया कार्य किसी दूसरे पर न पड़कर स्वयं पर पड़ता है। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, तो एक बात और इसमें जान लीजिए कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में कर, प्रत्येक क्रिया के कर्म की तरह प्रयोग होता है तथा क्रिया के द्वारा निर्दिष्ट व्यक्ति या वस्तु को सूचित करता है। मतलब क्या, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जो है प्रत्येक क्रिया के कर्म की तरह प्रयोग होता है, मतलब क्रिया के तुरंत बाद ये कर्म के रूप में आएगा। सबसे बड़ी पहचान ये कि मतलब ये हमेशा ऑब्जेक्ट का हिस्सा होता है, मतलब वर्ब के बाद वर्ब में किसे, ठीक है, या किसको प्रश्न करने पर उत्तर इसका आ जाएगा। ठीक है, जैसे I hurt my self, मैंने स्वयं को चोट पहुंचाया। एक बात ये भी जान लीजिए, जिसमें सेल्फ या सेल्फ है सबका हिंदी होता है स्वयं को, खुद को या अपने आप को। I hurt my self, मैं स्वयं को चोट पहुंचा, किसको पहुंचाया, स्वयं को, किसे पहुंचाया, स्वयं को। तो ये वर्ब के बाद क्या है, ऑब्जेक्ट, हमेशा वर्ब के तुरंत बाद आएगा। You will hurt yourself, तुम स्वयं को चोट पहुंचाओगे। यू एक वचन की तरह देखिए your self है, ठीक है। अब यहाँ देखिए यू के साथ you will hurt yourself, तुम लोग स्वयं को चोट पहुंचाओगे। तो इस तरह से बहुवचन के रूप में हुआ है, दोनों सही है। ही हर्ट हिमसेल्फ, वह स्वयं को चोट पहुंचा। She hurt herself, the horse hurt herself, we hurt ourself, हम स्वयं को चोट पहुंचा। They hurt themself. तो इस तरह से देखिए सभी जगह जो है वर्ब के बाद तुरंत आया है प्रोनाउन, इसको हम कहते हैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, क्योंकि हाँ मैं स्वयं को चोट पहुंचाया मतलब मैं जो भी कार्य किया उसका प्रभाव मुझ पर ही तो पड़ा, तुम स्वयं को चोट पहुंचाओ मतलब तुम जो कार्य किया उसका प्रभाव तुम पर ही तो पड़ा। इस तरह से ये जो है ऑब्जेक्ट के तुरंत बाद आता है। देखिए कुछ और भी जानकारी देखते हैं। कभी-कभी पुरानी अंग्रेजी में विशेषकर काव्य में एक साधारण सर्वनाम निजवाचक की तरह प्रयोग किया गया था। मतलब वैसे तो ये वर्ब के तुरंत बाद आता है, सेल्फ या सेल्फ फॉर्म ही निजवाचक सर्वनाम कहते हैं, लेकिन काव्य में मतलब पोएट्री वगैरह में तो कुछ कवि जो है इसका प्रयोग जो है बिना सेल्फ या सेल्फ वाले शब्द को भी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन की तरह प्रयोग कर दिए हैं। जैसे देखते हैं, now I lay me down to sleep, अब मैं सोने के लिए स्वयं को डाउन किया, ठीक है, मतलब ले डाउन मतलब लेट गया, मी मतलब मुझे, अब मुझे जो है सोने के लिए जो है लेटना पड़ा। तो किसे लेटना पड़ा, मुझे। ले यहाँ वर्ब के बाद तुरंत आ गया, यहाँ मी जो है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन की तरह है। क्लियर, इतना ये सब एक्सेप्शन है जो इसको आप ध्यान दे सकते हैं।
सेल्फ कभी कभी संज्ञा की तरह भी प्रयोग होता है। वैसे तो सेल्फ का प्रयोग देखिए रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में होता है ना, माई योर हिम इनके साथ, लेकिन जो है कभी कभी जब इनके साथ माई योर हिम इट ये सब नहीं रहेगा तो संज्ञा की तरह ही प्रयोग होता है। तो to thine own self be true, तुम तुम्हारा तुम स्वयं के प्रति ट्रू होना चाहिए, सच्चे होना चाहिए तुम्हें स्वयं के प्रति। He cares for nothing but self, ठीक है, वह स्वयं के सिवाय कुछ नहीं, किसी की नहीं परवाह करता है, ठीक है। यहाँ बट माने के सिवाय होगा, यहाँ बट क्या है आपका, प्रीपोजिशन है, ठीक है। तो प्रीपोजिशन के बाद क्या आता है, नाउन आता है। हम्म, तो बट प्रीपोजिशन आता है तो इसका अर्थ होता है के सिवाय, के सिवाय, लेकिन नहीं होगा, क्योंकि जाके नथिंग के बाद जो है के सिवाय के अंग्रेजी जो है बट ही आता है, देन भी नहीं आता है। ये सब भी कॉमन एरर में आ जाते हैं क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ क्या ओन क्या आपका एडजेक्टिव है, इम्फेटिक एडजेक्टिव, बात पर जोर देने के लिए ओन और वेरी का प्रयोग होता है। तो अब एडजेक्टिव के बाद जो आता है क्या कहता है, नाउन। ऐसे भी जान सकते हैं एडजेक्टिव के बाद नाउन ही आता है, नाउन के पहले आया तो ये नाउन ही रहेगा तभी तो एडजेक्टिव आएगा उसके पहले। अब यहाँ भी प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद नाउन या प्रोनाउन आता है, तो ये प्रोनाउन तो है नहीं, ठीक है, बट सेल्फ, ठीक है, तो संज्ञा की तरह ये प्रयोग हुआ है, ठीक है। He thinks much of self, यहाँ पे ऑफ प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद यहाँ क्या है, नाउन की तरह है, वह स्वयं के बारे में थिंक्स मच, बहुत अधिक सोचता है। तो आई होप इम्फेटिक ये सॉरी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आपके समझ में आ गया होगा। अक्सर ये वर्ब के बाद आते हैं, लेकिन अपवाद स्वरूप में देख लीजिए काव्य में यानी पोएट्री में कभी जो है इसका प्रयोग मी मी का भी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन की तरह कर दिए हैं, ऐसा भी कभी कभी हो सकता है। अब देखिए सेल्फ भी कभी कभी जो है प्रोनाउन के रूप में हो जाता है, प्रोनाउन तो है लेकिन प्रोनाउन के रूप में होगा तो self my your him it इनके साथ लगेगा, लेकिन नाउन के रूप में भी कभी कभी स्वतंत्र रूप से प्रीपोजिशन के साथ या एडजेक्टिव के साथ लग सकता है। जैसे पहले में देखिए ओन एडजेक्टिव है, सेल्फ नाउन है, दूसरे में बट प्रीपोजिशन सेल्फ नाउन है, ऑफ प्रीपोजिशन सेल्फ नाउन। अब चलिए बलात्मक सर्वनाम देख लेते हैं। बलात्मक मतलब होता है एम्फेटिक प्रोनाउन, जिस पर दबाव सूचक भी सर्वनाम इसको कहते हैं, दृढ़ता सूचक सर्वनाम कहते हैं। ऐसे सर्वनाम जो दृढ़ता दिखाने या जोर डालने के लिए, बात पर जोर डालने के लिए या दृढ़ता दिखाने के लिए प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें हम एम्फेटिक प्रोनाउन कहते हैं। देखते हैं यहाँ जो है संयुक्तवाचक सर्वनामों यानी कंपाउंड पर्सनल प्रोनाउन का प्रयोग, ठीक है, बल प्रकट करने के लिए किया जाता है। बल प्रकट, इन्हें बलात्मक सर्वनाम कहते हैं। तो मतलब वही परिभाषा बताया कि मतलब जिस प्रोनाउन का प्रयोग बल प्रकट करने के लिए या दृढ़ता दिखाने या जोर डालने के लिए बात पर किया जाता है, उसे हम बलात्मक सर्वनाम कहते हैं, यानी दृढ़ता सूचक सर्वनाम कहते हैं। I will do it myself, जैसे मैं इसे स्वयं करूँगा, तो मैं इसे स्वयं करूँगा, कैसे करूँगा, स्वयं करूँगा, बात पर जोर दिया जा रहा है तो बल दिया जा रहा है, इसलिए बलात्मक सर्वनाम है। अब यहाँ देखिए डू क्या है, डू आपका वर्ब है, वर्ब के तुरंत बाद नहीं आया, पहले ऑब्जेक्ट आया तब आया। तो आई my self saw him, do it, मैं स्वयं उसे इसे करते हुए देखा। अब यहाँ देखिए माई सेल्फ सा, सा के बाद देखिए, ठीक है, ये भी मेन वर्ब है, तो इसके बाद टू के साथ, डू के साथ टू नहीं आया, क्योंकि सा के बाद इन्फिनिटिव का टू का चिन्ह नहीं आता, केवल फर्स्ट फॉर्म आती है। तो ये मतलब इम्फेटिक प्रोनाउन की खासियत क्या है, ये सब्जेक्ट के तुरंत बाद आता है। सब्जेक्ट के तुरंत बाद आएगा या तो ऑब्जेक्ट के तुरंत बाद आएगा, लेकिन वर्ब के तुरंत बाद नहीं आएगा। क्लियर? ज़्यादातर केस में ये सब्जेक्ट के तुरंत बाद ही आता है, ठीक है। कभी-कभी प्रायः जो है कम, बहुत कम केस में ऑब्जेक्ट के बाद आता है, नहीं तो सब्जेक्ट के बाद ही आता है। देखिए देखिए I will do it myself, मैं, मैं इसे स्वयं करूँगा। यहाँ इट का प्रयोग बात पर जोड़ देने के भी लगता है, तो इट के साथ माई सेल्फ लगा दिए हैं। दूसरे में देखिए आई माई सेल्फ है, सब्जेक्ट के तुरंत बाद है। I will, we will see it our self, हम इसे स्वयं करेंगे। तो यहाँ भी बात पर जोर देने के लिए लगा है, तो यहाँ देखिए इट के बाद लगा है, वर्ब के तुरंत बाद नहीं लगा है, इट ऑब्जेक्ट है। You yourself can best explain, तुम स्वयं सबसे अच्छा एक्सप्लेन कर सकते हो। तो यहाँ सब्जेक्ट के तुरंत बाद लगा। ही हिमसेल्फ सेड सो, वह स्वयं ऐसा कहता था, यहाँ भी सब्जेक्ट के तुरंत बाद लगा। सी हर सेल्फ सेड सेज सो, वह स्वयं ऐसा कहता, कहते यहाँ भी सब्जेक्ट तुरंत बाद लगा। देखिए बनाने का नियम वही है कि एक वचन में सेल्फ, बहुवचन में सेल्फ, रिफ्लेक्सिव की तरह ही प्रयोग होता है, लेकिन अंतर थोड़ा सा है दोनों में कि वो जो है ऑब्जेक्ट के तुरंत बाद प्रयोग होता है, सॉरी वर्ब के तुरंत बाद, रिफ्लेक्सिव रहेगा तो वर्ब के तुरंत बाद प्रयोग होगा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, और ये जो है सब्जेक्ट के तुरंत बाद इम्फेटिक प्रोनाउन रहेगा या तो ऑब्जेक्ट के तुरंत बाद। क्लियर, इतना अंतर। ज़्यादातर केस में सब्जेक्ट बाद ही होता है, कुछ केस में ऑब्जेक्ट के बाद भी कभी-कभी हो जाता है। अब यहाँ I it was told so by the teacher himself, तो यहाँ टीचर देखिए टीचर के तुरंत बाद लगा, इसे ऐसा स्वयं टीचर के द्वारा कहा गया था। The we saw the prime minister himself, यहाँ भी देखिए ऑब्जेक्ट के बाद लगा। द टाउन इटसेल्फ सब्जेक्ट के तुरंत बाद लगा है। कंट्री स्वयं इज नॉट वेरी लार्ज, बहुत बड़ा नहीं है, कस्बा स्वयं बहुत बड़ा। दे देमसेल्फ, दे के तुरंत बाद लगा, वे स्वयं एडमिटेड देयर गिल्ट, अपना अपराध स्वीकार किया। तो ओवरऑल जो है निष्कर्ष क्या निकला कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन और, और इम्फेटिक प्रोनाउन आप कैसे पहचानेंगे, परीक्षा में दे देगा कि इसमें कौन सा प्रोनाउन है, रिफ्लेक्सिव और इम्फेटिक ऑप्शन में दोनों दे देगा, या इसका यूज भी कभी-कभी नियम भी पूछ लेता है कौन सा सब्जेक्ट के तुरंत बाद या ऑब्जेक्ट के तुरंत बाद लग सकता है, या कौन सा वर्ब के तुरंत बाद लगता है ऑब्जेक्ट के रूप में। तो रिफ्लेक्सिव जो है, ठीक है भैया, बनते कैसे, एक वचन में सेल्फ या सेल्फ सेल्फ जोड़ के रिफ्लेक्सिव बनते हैं और बहुवचन में सेल्फ जोड़ के। इम्फेटिक भी बनते वैसे हैं, केवल प्रयोग करने का तरीका है कि सब्जेक्ट वर्ब के तुरंत बाद रहेगा तो रिफ्लेक्सिव, और सब्जेक्ट के तुरंत बाद या ऑब्जेक्ट के तुरंत बाद तो इम्फेटिक। तो आई होप समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले, ठीक है, टॉपिक के साथ जो है इसके और भी काइंड्स पढ़ेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। Thanks for watching video.
Hello students, welcome to RM ENGLISH CLASSES। आइए आज प्रोनाउन के प्रकार हम पढ़ रहे थे तो उसी के क्रम में आगे पढ़ते हैं। तो इसके पहले हम काफ़ी वीडियो बना चुके हैं। ये रेन एंड मार्टिन बुक से इंग्लिश ग्रामर कंप्लीट कराया जा रहा है, पार्ट्स ऑफ स्पीच। अगर आप वीडियोज नहीं देखें पीछे तो वो सीरीज भी आप प्लेलिस्ट में जाइए, रेन एंड मार्टिन ग्रामर के नाम से है, आप उसको देख लीजिए, क्योंकि ये किताब जो है हाई स्कूल इंटर बीए मतलब कंपटीशन में भी आती है। इसके अलावा टेट, सुपर टेट, टीजीटी सभी में काम देगा, तो इसलिए स्कूल प्लस कॉम्पिटिटिव दोनों काम देगा। तो आप सारी वीडियोज़ जो है रेन एंड मार्टिन नाम से प्लेलिस्ट है ग्रामर के, देख लीजिए। तो संकेतवाचक सर्वनाम किसे कहते हैं? डिमॉन्स्ट्रेटिव। फिर इंडिफिनिट प्रोनाउन यानी अनिश्चयवाचक सर्वनाम, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन, विभाग सूचक सर्वनाम किसे कहते हैं, ये सब हम देखेंगे, एग्जाम्पल से समझेंगे। जैसे डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन उसे कहते हैं जो प्रोनाउन किसी नाउन की ओर संकेत करता है, उसे हम क्या कहते हैं? डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन कहते हैं। जैसे देखते हैं इसका काम ही क्या है, संकेत करना, ठीक। तो दिस आप छोटे क्लास में पढ़ते हैं कि दिस, दैट, दीज, दोज, ये सब तो इसी में आते हैं। नज़दीक की वस्तु के लिए एक, एक वचन हो तो दिस लगेगा, और नज़दीक की वस्तु के लिए बहुवचन हो तो दीज लगेगा। एक वचन के लिए नज़दीक दूर की वस्तु हो तो दैट लगेगा, बहुवचन के लिए दोज लगेगा। ये सब आप जानते होंगे। तो वही सब एग्जाम्पल है, देखते हैं इसमें this, that, these, those, such, ये सभी आते हैं इसमें। एग्जाम्पल समझते हैं। This is a present from my uncle, यह एक उपहार है फ्रॉम माई अंकल, मेरे अंकल से प्राप्त, यह उपहार मेरे अंकल से प्राप्त हुआ है। इसमें दिस का संकेत किसकी तरफ है? प्रेजेंट, उपहार की तरफ। ध्यान दीजिए, ये सब जानते रहेंगे तो आपको एडजेक्टिव में भी काम देगा, क्योंकि दिस के बाद तुरंत बाद अगर दिस प्रेजेंट एक साथ आ जाता तो यही दिस एडजेक्टिव हो जाता है, डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव भी होता है। इसलिए प्रोनाउन अच्छे समझेंगे तो एडजेक्टिव में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। जहाँ सर्वनाम और एडजेक्टिव दोनों में वही चीज़ आएगा तो इतना जान लीजिए कि एडजेक्टिव रहेगा तो उसके तुरंत बाद नाउन रहेगा, प्रोनाउन रहेगा तो उसके तुरंत बाद नाउन नहीं रहेगा, यही इतना अंतर है। अब देखिए दूसरा, these are merely excuses, excuse माने बहाना होगा यहाँ, ये केवल बहाने हैं, मेरे मीन्स केवल। तो दीज का प्रयोग किसके लिए है? एक्सक्यूजेज की तरफ हुआ है। बोथ कार्स आर गुड, दोनों कारें अच्छी हैं, but this is better than that, this माने यह, इज बेटर अधिक अच्छी है, देन दैट माने उससे। तो अब यहाँ दिस दैट दोनों प्रोनाउन हैं। मुंबई मैंगोज मतलब मुंबई के आम, are better than those of Bangalore, Bangalore से अधिक अच्छे होते हैं। बंगलोर से मतलब बंगलोर के आम से अधिक अच्छे होते हैं, ठीक है। मेक हेस्ट, जल्दी करो, दैट्स अ गुड बॉय, वह अच्छा लड़का होता है। अब यहाँ देखिए दैट का मतलब क्या, वन हु मेक्स हेस्ट, वह जो जल्दी करता है वो अच्छा लड़का होता है। There is no period in the ancient Indian history so glorious as that of Guptas. मतलब भारत के इतिहास में कोई भी पीरियड, कोई भी समय ठीक है, नॉट मतलब so glorious, no so glorious, उतना अच्छा नहीं है एज that of Gupta, जितना कि गुप्ता का। गुप्ता का पीरियड मतलब गुप्त वंश का period. Don't write as the Guptas, यहाँ एज के बाद द गुप्ताज कर देंगे गलत हो जाएगा, क्योंकि that of लगाना पड़ेगा, इसलिए लगाना पड़ेगा क्योंकि पीरियड की तुलना कर रहे हैं, ठीक है, ना कि व्यक्तियों की तुलना कर रहे हैं, इसलिए दो that of मतलब देखिए that of मतलब जो गुप्ता का पीरियड है, गुप्त वंश का पीरियड है, उससे जो है उससे that of मतलब होता। My views are quite in accordance with those of the university commission, ठीक है, मेरे विचार जो है आर क्वाइट बिल्कुल वैसे हैं, इन अकॉर्डेंस विथ के अनुसार, उसके अनुसार है those of university commission, जो यूनिवर्सिटी कमीशन का है उससे। तो those of मतलब जो यहाँ बहुवचन है व्यूज के लिए लगा है, तो ये प्रोनाउन है जो है उससे, मतलब जो यूनिवर्सिटी कमीशन का उससे। अब यहाँ I may have offended but such was not my intention, ठीक है, आई मे हैव ऑफेंडेड, मुझसे ऑफेंड मतलब नाराज, नाराज़गी हो सकती है, but such was not my intention, लेकिन मेरा ऐसा इरादा नहीं था, ऐसा मतलब वही नाराज़ करने का। तो ये भी आपका, तो सच का प्रयोग इंटेंशन की तरफ संकेत कर रहा है, तो ये भी आपका प्रोनाउन ही है, ठीक, संकेतवाचक सर्वनाम। इस तरह से ये सभी हैं। देखते हैं आगे कुछ और जानकारी पढ़ लेते हैं। आया देखा जाए कि तिरछे लिखे शब्दों के द्वारा सर्व प्रयुक्त सर्वनाम उन वस्तुओं की ओर संकेत करते हैं जिसके विषय में सूचना देते हैं। यहाँ तिरछे जो भी लिखे गए हैं देखिए वाक्य में, ठीक है, तो जो ब्लैक से हैं वो सभी प्रोनाउन हैं, ठीक है, वो सभी प्रोनाउन हैं, संकेत ही कर रहे हैं आने वाले नाउन के लिए। हाँ, तो आता है इन्हें सर्व संकेतवाचक सर्वनाम कहते हैं। तो ये दूसरे, ये नाउन की तरफ संकेत करते हैं इसलिए संकेतवाचक सर्वनाम कहते हैं, ठीक है। लैटिन शब्द डिमॉन्स्ट्रेटिव का अर्थ है स्पष्ट रूप से प्रकट करना। This that आदि संज्ञा के पहले आते हैं, इन्हें संकेतवाचक विशेषण कहते हैं। जगह बताए थे अभी ना, this that, देखिए this book that pen, तो संज्ञा से तुरंत पहले आएंगे तो इनको डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव कहेंगे, जो कि हम एडजेक्टिव वाले चैप्टर में पढ़े हैं। और अगर इनके तुरंत बाद नाउन नहीं आएगा तो प्रोनाउन कहलाएंगे। दिस का प्रयोग पास की वस्तुओं को कहने के लिए शरीर या विचार या शरीर के निकट की वस्तुओं के लिए होता है। दैट का प्रयोग दूर अथवा बहुत दूर की वस्तुओं के लिए होता है। This is better than that, यह अधिक अच्छा है then that माने उससे। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ आगे देखते हैं दैट और इसके बहुवचन दोज का प्रयोग पहले आई हुई संज्ञा की पुनरावृत्ति को बचाने के लिए होता है। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, the climate of बंग, ठीक है, the Belgium, Belgium, तो बेल्जियम का जो है जलवायु जो है बेल्जियम का is like that of Pune, ठीक वैसे ही है जैसे पुणे की है। Is like, like Pune कह दोगे तो यहाँ देखिए बेल, बेल्जियम की तो है तुलना पुणे से हो जाएगी। यहाँ क्लाइमेट ऑफ के लिए जो है that of लगा है, क्योंकि जलवायु की तुलना है इसलिए that of लगा दिया गया है। दूसरे में देखिए the streets of this city, city की गलियाँ जो हैं आर वर्स, ठीक है, वर्स माने अधिक खराब हैं, किससे, then those of Ahmedabad, जो अहमदाबाद की, इस सिटी की गलियाँ अहमदाबाद की गलियों से अधिक खराब हैं। तो ये कॉमन एरर में भी आ जाता है, जैसे अगर those of यहाँ नहीं लगाएँ तो वाक्य गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जैसे the streets of this, इस सिटी की गलियाँ, गलियों की तुलना हो रही है, तो यहाँ अगर then के बाद तुरंत अहमदाबाद कहेंगे तो गली की तुलना अहमदाबाद से हो जाएगी, गलत हो जाएगी। तुलना हमेशा एक ही व्यक्ति या वस्तु में करनी चाहिए, इसलिए यहाँ those of लगेगा स्ट्रीट्स ऑफ के नाते। Our soldiers were better drilled than those of enemies, तो ठीक है, हमारे यहाँ क्या है, हमारे सैनिकों के पास बेटर ड्रिल्ड, अधिक अच्छा अभ्यास था, then those of enemies, जो, जो अभ्यास जो है, शत्रुओं के पास था उनसे, तो यहाँ ड्रिल्ड के लिए जो है those of लगा है, those of enemies, ठीक है, तो सैनिकों के अभ्यास के लिए लगा है दो, those of. The rivers of Africa are larger than those of, ठीक है, तो those of यहाँ क्यों लगा, रिवर्स ऑफ अमेरिका की नदियों की तुलना यूरोप की नदियों से की गई है, इसलिए बार बार नदियाँ नहीं लिखा गया, those of लिखा गया। जब पहले आए हुए दो वस्तुओं की ओर संकेत किया जाए तो दिस का प्रयोग अंत में कहीं वस्तु के लिए, दैट का प्रयोग पहले कहीं वस्तु के लिए होता है, ठीक है। तो जैसे the virtue and vice offer themselves for your choice, this, this का मतलब क्या है, देखिए वर्चू एंड वाइस की देखिए तुलना किया जा रहा है, जो बाद में दिस आया है तो ये वाइस के लिए आएगा, ठीक है। This leads to misery, that, that का मतलब जो पहले वाला वर्चू, ठीक है, क्योंकि यहाँ वर्चू एंड वाइस लिख दिया गया तो बाद में लिखेंगे तो हम दिस का प्रयोग करेंगे, क्योंकि इधर से लास्ट सेंटेंस है तो इधर वाइस ही पहले पड़ेगा, तो दिस नज़दीक यही पड़ रहा है, फिर दैट जो है ये दूर पड़ जाएगा, तो इसलिए जो है इसको हम बाद वाला दैट का प्रयोग जो है पहले वाले के लिए करते हैं। I hope समझ गए होंगे। और भी एग्जाम्पल एक देख लेते हैं, यहाँ दिया गया alcohol and tobacco are both injurious, this perhaps less than that. This का मतलब यहाँ क्या है, टोबैको के लिए लगा है, हम्म, और दैट किसके लिए लगेगा, अल्कोहल के लिए लगेगा। देखिए अनिश्चयवाचक सर्वनाम भी होते हैं। अनिश्चयवाचक सर्वनाम किसे कहते हैं, जो सर्वनाम किसी निश्चित व्यक्ति, वस्तु या स्थान की ओर संकेत नहीं करते हैं उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे वन, देखिए one hardly knows what to do, व्यक्ति मुश्किल से ही जानता है कि क्या करें। तो वन मतलब व्यक्ति, अब पता नहीं कौन सा व्यक्ति है, किसी का नाम स्पष्ट नहीं हो रहा है, संख्या स्पष्ट नहीं हो रहा है, तो इसलिए वन लगा देते हैं। जैसे ना one should do one's duty, व्यक्ति को अपना कर्तव्य करना चाहिए, तो वन, जैसे समवन माने कोई व्यक्ति, जहाँ भी वन आ जाएगा वो क्लियर किसी क्लियर को नहीं बताता। बॉडी भी, जैसे सम बॉडी कोई व्यक्ति, ये भी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का की ओर इशारा नहीं करता, निश्चित व्यक्ति या वस्तु को बताता नहीं है, इसलिए ये सब अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं।
जैसे one does not like to say so, व्यक्ति ऐसा नहीं करना चाहता है, but it is only too true, लेकिन यह भी सत्य है। अब यहाँ क्या है, सभी वन का मतलब यहाँ व्यक्ति होगा और नन माने कोई नहीं। None of his poems are well known, उसकी कोई कविताएँ अच्छे ढंग से नहीं जानी जाती हैं, या वेल नोन में अच्छे ढंग से जानी जानी यानी प्रसिद्ध होना, उसकी कोई कविताएँ प्रसिद्ध नहीं। तो यहाँ नन माने कोई नहीं, तो अब ये पता ही नहीं कौन कौन है, तो, तो ये सब इनडिफिनिट हैं। ऑल वर ड्राउंड, सभी डूब गए, सभी में पता नहीं कौन कौन डूबे, तो यह अनिश्चयवाचक है सर्वनाम ऑल, क्योंकि नाउन के बदले ही लगा है लोगों के लिए, लेकिन ठीक है क्लियर नहीं है, निश्चित नहीं है कौन कौन व्यक्ति। सम से कुछ कहते हैं ही इस तौर पर, अब कुछ कहते हैं पता नहीं कौन कौन कहता है। फ्यू स्केप्ड अनहर्ट, कुछ चोट खाए, फ्यू फ्यू माने भी कुछ होता है, स्केप्ड अनहर्ट, अनहर्ट माने बिना चोट खाए, कुछ बिना चोट खाए बच गए, कोई दुर्घटना हुई कुछ लोग बिना चोट खाए बच गए, तो पता नहीं कौन कौन बचे, क्लियर ही नहीं है। ये सभी अनिश्चयवाचक सर्वनाम में आते हैं। अब देखिए यहाँ मेनी भी है, मेनी ऑफ देम वर गुरु, ठीक है, गुरखाज, उनमें से कई गुरखाज थे। हम्म, अब उनमें से कई पता नहीं कौन कौन, इस तरह से मेनी के बाद ऑफ लगा है, तो अगर मेनी के बाद तुरंत नाउन आता है तो ये एडजेक्टिव भी हो जाते हैं, मेनी बॉयज जैसे कई लड़के। तिरछे छपे शब्दों में व्यक्ति वस्तुओं को सूचित करते हैं, विशेष व्यक्ति या वस्तु का बोध नहीं कराते हैं, ये इस, इस कारण इन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। मतलब जो सर्वनाम किसी विशेष व्यक्ति या वस्तु का बोध नहीं कराते हैं उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। इनमें अधिकांश का प्रयोग विशेषण की भांति भी हो सकता है। विशेषण की भांति मतलब इनके तुरंत बाद नाउन आ जाएगा तो ये विशेषण हो जाएंगे। जैसे देखिए वन डे एक दिन, वन माने वहाँ व्यक्ति था, यहाँ वन डे माने वन में से एक, एक दिन, दिन की विशेषता बतला रहा है, तो ये एक दिन संख्या बता रहा है, तो न्यूमरल एडजेक्टिव हो गया, संख्यावाचक विशेषण। एनी फुल कोई मूर्ख, अब यहाँ नाउन्स पहले एनी लग गए, अभी क्या हो गया एडजेक्टिव। फ्यू वर्ड्स, यहाँ देखिए फ्यू माने कुछ, नाउन्स पहले लग गया एडजेक्टिव हो गया, कुछ शब्द सम मिल्क कुछ दूध या थोड़ा दूध, तो नाउन्स पहले आ गया, ये भी एडजेक्टिव हो गया। Anybody, everybody, everyone, anyone, each आदि शब्दों को सूचित करने के लिए प्रसंग के अनुसार ही सी शब्द प्रयुक्त होता है। तो एनीबॉडी, एनीवन ये सब आएगा तो इनके लिए प्रोनाउन लड़की है तो हर, नहीं तो हिज लगेगा। जबकि देखिए वन के साथ आपको ध्यान देना है, परीक्षा में आता है वन के साथ कहीं भी हिज नहीं लगेगा, वन से ही लगेगा, हम्म, अपना के अंग्रेजी। तो ये परीक्षा में हिज लगा के दे देगा तो आपको सुधारना पड़ता है। चलिए देखते हैं आगे फिर। यह देखिए कि आज अधिक औपचारिक अंग्रेजी में प्रयुक्त होने के स्थान पर सामान्य रूप से में बहुवचन सर्वनाम देम there का प्रयोग करते हैं। क्लियर? तो वैसे हिज ही लगता है इनके साथ। चलिए आगे देखते हैं। देखते हैं एग्जाम्पल कहाँ देयर भी लगा सकते हैं। जैसे बताया गया कि एवरी एवरीबॉडी, एवरीवन, इन सभी के साथ हिम या हर ही हिज या हर ही लगाते हैं, लेकिन आधुनिक अंग्रेजी में जो है कुछ लोग जो है देम का प्रयोग भी करने लगे हैं। तो चलिए देखते हैं इसका example. Anybody can do it if they try, कोई भी व्यक्ति इसे कर सकता है यदि वे प्रयास करते हैं। Each of them had their share, उनमें से प्रत्येक का अपना क्या था, हिस्सा था। तो ये जो है आज अधिक औपचारिक अंग्रेजी में प्रयुक्त होने के स्थान पर सामान्य रूप में बहुवचन सर्वनाम का प्रयोग करते हैं, नहीं तो फिलहाल इसके साथ एक वचन का ही प्रयोग किया जाता था। तो आजकल जो है बहुवचन का भी प्रोनाउन इनके साथ लगने लगा, इसकी भी आपको जानकारी होनी चाहिए। विभाग सूचक सर्वनाम, Each of the boys gets a prize. विभाग सूचक सर्वनाम किसे कहते हैं? तो इतना जान लीजिए, विभाग सूचक सर्वनाम में जो है केवल विभाग मतलब पूरे विभाग में से जो है प्रत्येक को सूचित किया जाता है, ठीक। तो जैसे एग्जाम प्रत्येक मतलब से हर एक को सूचित किया जाता है, तो लगेगा तो इसके साथ एक वचन का ही वर्ब, लेकिन प्रत्येक को सूचित किया जाएगा वो भी अलग अलग। तो देखते हैं एग्जाम्पल, फिर अभी आपको समझ में पूरा आ जाएगा। इसकी परिभाषा है कि जिस प्रोनाउन से जो है वाक्य में सूचित किए गए व्यक्ति या वस्तु में से प्रत्येक को बताया जाता है, प्रत्येक को सूचित किया जाता है, उसे हम विभाग सूचक सर्वनाम कहते हैं। कुछ विद्वान इसको प्रत्येक वाचक सर्वनाम भी कहना पसंद करते हैं। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, Each of the boys gets a prize, लड़कों में से प्रत्येक को जो है पुरस्कार मिलता है। अब यहाँ ईच ऑफ द बॉयज़ लड़कों में से प्रत्येक, तो जितने लड़के हैं प्रत्येक की बात किया जा रहा है, ठीक है। तो गेट्स, यहाँ गेट्स ही लगी ना, सोचो बॉयज़ के अनुसार गेट, परीक्षा में गेट आएगा तो आपको गेट्स करना पड़ेगा, क्योंकि ये सब्जेक्ट नहीं है कभी भी। आप जो है आपका क्या है, प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद वाला सब्जेक्ट नहीं माना जाता और ऑब्जेक्ट माना जाता है, उसके पहले वाला सब्जेक्ट ईच सब्जेक्ट है। एसएससी के क्वेश्चन में आया था कि ईच या एवरी एक वचन है कि बहुवचन, तो आपको वहाँ ऑप्शन जो है एक वचन लगाना था, तो सिंगुलर ही सही था, तो इसलिए ईच एवरी एक वचन माने जाते हैं जब ये प्रोनाउन रहते हैं। हम्म, और इनके बाद नाउन आता है तो फिर सॉरी मतलब ऑफ के बाद नाउन आता है तो उस वो नहीं मतलब कि माना जाता है subject. Each of the boys gets a prize, each ठीक है, लड़कों में से प्रत्येक पुरस्कार पाता है, प्रत्येक मतलब हर एक। Each took in it in his turn, तो यहाँ भी ईच लगा, तो यहाँ एक वचन बहुवचन की कोई बात ही नहीं, सबके साथ सेकंड फॉर्म लगता है first. Each either of these roads, इन रोडों में से, और आइदर मीन्स होता है दोनों में से कोई कोई एक, इन रोडों में से कोई भी एक leads to the railway station, railway station ले जाती है। तो यहाँ आइदर भी एक वचन माना गया है, आइदर के बाद ऑफ आया तो ऑफ के बाद वाला सब्जेक्ट में नहीं होता, either leads. Either of you can go, neither of accuses accusations, दोषियों में से कोई नहीं, मतलब दो दोषियों, नाइदर मतलब दो में से कोई नहीं, आइदर मीन्स दोनों में से कोई एक, दोषियों दोनों दोषियों में से कोई भी नहीं, ट्रू सत्य है, सच्चा है। ईच आइदर नाइदर विभाग सूचक सर्वनाम, क्योंकि ये समय में एक समय में व्यक्तियों वस्तुओं में से केवल एक को ही सूचित करते हैं, मतलब भले प्रत्येक वाला, प्रत्येक मतलब हर एक, तो एक समय में एक ही को सूचित करते हैं, तो इसीलिए जो है आ, मतलब कि ये एक वचन की वर्ब इनके साथ लगती है। इस कारण ये हमेशा एक वचन में प्रयोग होते हैं, इनके बाद एक वचन की क्रिया लगती है। नोट, ईच का प्रयोग अनेक व्यक्तियों वस्तु में से अलग अलग प्रत्येक व्यक्ति या वस्तु के लिए होता है। आइदर का अर्थ है दो में से पहला या दूसरा कोई भी एक, नाइदर का अर्थ है दोनों में से कोई भी नहीं। यह आइदर का निषेधात्मक यानी निगेटिव फॉर्म है। आइदर और नाइदर का प्रयोग तब करना चाहिए जब दो व्यक्तियों या वस्तुओं के बारे में कहा जा रहा हो। दो से अधिक के बारे में एनी, नो वन, नन का प्रयोग होता है। यह भी ध्यान देना है। परीक्षा में दो के लिए आइदर नाइदर लगाना है, दो से ज़्यादा के लिए अफर्मेटिव में एनी लगा देना है और निगेटिव में नो नो वन या नन लगता है। एग्जाम्पल, ईच सर्वनाम के स्थान पर स्थान का ध्यान रखना चाहिए अगर तीन तरह से प्रयोग होता है। ईच का प्रयोग वाक्य में तीन तरह से होता है, देखते हैं कैसे। ईच ऑफ द मेन, व्यक्तियों में से प्रत्येक रिसीव्ड ए रिवार्ड, तो इसके बाद ऑफ आया। Each of those horse, these horses, इन घोड़ों में से कोई भी, कास्ट फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, की कीमत जो है पाँच सौ रुपये है। हम्म। अब देखिए, I bought each of these mangoes, मैं इन प्रत्येक आमों को खरीदा, फॉर थ्री रुपीज़, तीन रुपये में। These men received each a reward, इन व्यक्तियों में से प्रत्येक को पुरस्कार मिला। तो यहाँ देखिए ईच शुरुआत में लगा है वाक्य के, ठीक है, प्रोनाउन के रूप में। अब देखिए यहाँ क्या है, वर्ब के बाद लगा है, यही दूसरी पोजीशन है। These men received each reward, इन व्यक्तियों में से प्रत्येक को पुरस्कार मिला। These horses cost each five thousand rupees, ठीक है, तो ये घोड़ों में से प्रत्येक को पाँच हज़ार रुपये में है कीमत प्रत्येक की। These horses cost five thousand rupees each, इन घोड़ों में से पाँच हज़ार रुपये है प्रत्येक के, मतलब प्रत्येक हर एक की पाँच पाँच हज़ार कीमत है। तो I bought these mangoes for three rupees each, मैं इन आमों को तीन रुपये प्रत्येक के हिसाब से खरीदा। तो संख्या के बाद इसके प्रयोग का तीसरा ढंग अधिक प्रचलित है। हम्म, लास्ट में हम यह नहीं कह सकते हैं कि the man received a reward each, परंतु हम कह सकते हैं the man received five hundred rupees each. निम्नलिखित वाक्यों में ईच, आइदर और तथा नाइदर का प्रयोग विशेषण रूप में हुआ है। इनके बाद एक वचन संज्ञा प्रयुक्त होती है। ठीक। Each boy took his turn, प्रत्येक लड़का अपनी बारी लिए। नाइदर एक्यूजिशन इज ट्रू, किसी का भी दोष, दोनों में से किसी का भी दोष सही नहीं है। At either end was a marble statue, here either each of each या बोथ, मतलब यहाँ पर मतलब करें आइदर का मतलब होता प्रत्येक या दोनों, दो के लिए लगा है। ठीक है, तो ईच जो है दो के लिए भी लग सकता है, दो से ज़्यादा के लिए भी, प्रत्येक के अर्थ में लगता है। एवरी हमेशा दो से ज़्यादा के लिए लगता है, ये भी नियम है। The two men hate each other, दो व्यक्ति एक दूसरे से नफरत करते हैं, तो ईच अदर दो के लिए लगता है। देखिए ईच अदर के बाद वन अंदर लगे, दे चीटेड वन अंदर, वे एक दूसरे को धोखा दिए, तो वन अंदर दो से ज़्यादा के लिए लगेगा। अब यहाँ संख्या नहीं क्लियर है, दो ही लोग तो दो से ज़्यादा की ही समझा जाता है।
तो देखिए यहाँ पे लिखा है ईच वन कर्ता संबंधित अदर अंदर ऑब्जेक्ट है, किंतु ईच अदर वन अंदर संयुक्त सर्वनाम हो गए हैं कंपाउंड प्रोनाउन, इन्हें पारस्परिक सर्वनाम भी कहते हैं, रिसिप्रोकल प्रोनाउन भी कहते हैं ईच अदर और वन अंदर को। ये किसी प्रीपोजिशन से कठिनता से अलग किए जा सकते हैं, इसलिए हम इन्हें कहते हैं। The brothers quarrelled with each other, लड़के एक दूसरे से झगड़ा कर लिए। They all gave evidence against each other, वे एक दूसरे के खिलाफ सब सबूत दिए। ईच अदर का प्रयोग दो व्यक्तियों वस्तुओं के विषय में कहने के लिए होता है, वन अंदर का दो से अधिक के लिए होता है, तो ये भी आपको बताया गया। The three brothers quarrelled with each other अब मुहावरेदार प्रयोग के रूप में स्वीकार किया जाता है। तो वैसे तो दो लोगों के लिए बताया गया आपको ईच अदर ही लगता है, लेकिन दो से ज़्यादा के लिए यहाँ तीन के लिए देखिए मुहावरेदार के लिए के प्रयोग के लिए आजकल होने लगा है, तो दो से ज़्यादा के लिए मुहावरेदार प्रयोग में होने भी लगा है, तो गलत नहीं होगा। तो चलिए फिर आज की वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में जो इसके हम बाकी पार्ट हैं उसको भी बता देंगे। जैसे बाकी पार्ट में अभी आपको रिलेटिव प्रोनाउन पढ़ना है, बहुत इंपॉर्टेंट जो कि है, तो उसके बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे। तो जो भी है बचे हैं रिलेटिव प्रोनाउन के अलावा इन वो भी हम बता देंगे आपको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो बेल आइकन को ऑन रखें ताकि समय से यूट्यूब आपको नोटिफाई कर दे। Thanks for watching video. Hello students, आइए आज प्रोनाउन का अगला पार्ट देखते हैं। इसके पहले हम दो तीन वीडियो बना चुके हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए। रेन एंड मार्टिन नोम की ग्रामर की बुक है जो, इसी के नाम से प्लेलिस्ट है, आप पूरा देख लीजिए सभी पार्ट। तो आज की वीडियो में हम रिलेटिव प्रोनाउन देखेंगे और इससे रिलेटेड इंट्रोगेटिव प्रोनाउन ये जो बचे हैं उसको देखेंगे। इसके बाद कल से जो है वर्ब का चैप्टर आ जाएगा। तो रिलेटिव प्रोनाउन किसे कहते हैं? संबंधवाचक सर्वनाम। तो इसकी परिभाषा है कि जो प्रोनाउन दो वाक्यों को जोड़ते हैं और अपने से पहले आने वाले नाउन से संबंध बताते हैं उन्हें हम रिलेटिव प्रोनाउन कहते हैं। इनका काम होता है दो वाक्यों को जोड़ना और इनसे पहले एक नाउन आएगा उनसे संबंध बताना, इसलिए इसका नाम होता है रिलेटिव प्रोनाउन। जैसे कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, दो वाक्य देखते हैं, फिर उनको कैसे जोड़ा जाता है, इनकी जरूरत क्यों पड़ती है, इसको देखते हैं। I met हरी, मैं हरी से मिला। हरी हैड जस्ट रिटर्न, हरी तुरंत वापस आया था। अब देखिए ये वाक्य नीचे जोड़ के बताया गया I met हरी, अब यहाँ हरी को हटा दिया गया, हु लगा दिया गया, हु हैड जस्ट रिटर्न। इस दोनों वाक्य को जोड़ना होगा तो इस तरह से जोड़ा जाएगा। जैसे कि, कि इंटरमीडिएट के एग्जाम में सिंथेसिस में यही आता है कि दो वाक्य को दे दिया जाएगा, ऐसे आपको कह दिया जाएगा जोड़ के एक वाक्य बनाओ, तो वो सिंपल, कॉम्प्लेक्स या कंपाउंड इस तरह से बनाना होता है जोड़ के। तो सिंपल में तो कंजक्शन नहीं लगता है, कॉम्प्लेक्स और कंपाउंड में लगता है इस तरह से।
तो ये हरी, I met Hari. अब देखिए दूसरी बार हरी नाउन है, नाउन के बदले में क्या लगा दिया गया, who pronoun. तो ये प्रोनाउन का भी काम करता है और रिलेटिव प्रोनाउन, प्रोनाउन तो है ही, कंजक्शन का भी काम करता है, दोनों काम करता है ये। और देखिए I met Hari, मैं हरी से मिला। Who had just return, जो अभी अभी वापस आया। हु मतलब जो, जो मतलब हरी। तो इस तरह से ये रिलेटिव प्रोनाउन है, ये कंजक्शन का काम करता है। और अपने से पहले आने वाले नाउन देखिए हरी की क्या कर रहा है, ये विशेषता बतला रहा है, ठीक है। तो ये एडजेक्टिव क्लास भी इससे बनता है। एडजेक्टिव क्लास मतलब कौन वाले हरी से मिला, ठीक है, जो क्या किया, किससे मिला, हरी से मिला, who had just return, जिस जो तुरंत आया था। तो इस तरह से ये पूरा हु जो है प्रोनाउन है, हरी के लिए आया है, कंजक्शन का भी काम कर रहा है। आगे है, और ये पूरे नाउन है, इसके इस तरह से पूरा क्लास बन जाता है, तो क्लास बन के विशेषता बतलाता है। I have found the, अब देखिए यहाँ दो वाक्य, I have found the pen I had lost, मैं कलम पाया, मैं इससे खो दिया था। तो अब यहाँ क्या है, वाक्य देखिए जोड़ा गया था ऐसे, I have found the pen which I had lost, जो मैं खो दिया था। जो मतलब क्या, व्हिच किसके लिए लगा है, तो पेन के लिए लगा है, नाउन पेन है ना, पेन के लिए लगा। व्हिच I had lost, जो मैं खो दिया। तो यहाँ देखिए व्हिच लगा दिया गया, तो ये वाला पेन जो है जब हम वाक्य जोड़ेंगे तो इसमें नहीं लिखा जाएगा, क्योंकि उसके बदले में हम व्हिच लगा दिए हैं, ठीक है। तो कौन वाली पेन, जो मैंने खो दिया था। तो ये व्हिच I had lost, ये पूरा एडजेक्टिव क्लाज है, ठीक है, विशेषता बतला रहा। और ये व्हिच जो है प्रोनाउन है, कंजक्शन भी है, क्योंकि कंजक्शन का काम कर रहा है, वाक्य को जोड़ रहा है। इस तरह से रिलेटिव प्रोनाउन ही कंजक्शन का भी काम करते हैं। हियर, अब यहाँ देखिए अगला वाक्य, here is the book you lent me the book, यहाँ किताब है, तुमने किताब मुझे उधार दिया, लेंट मी उधार दिया। तो यहाँ क्या है, here is the book, वाक्य जोड़ेंगे दोनों को, तो that you lent me, that का मतलब क्या, यह here is the book माने यहाँ पर वही किताब है, या यह वही, द मतलब वही भी होता है, वह वही उस उसी की अंग्रेजी द होता है। कब, जब कंजक्शन से पहले नाउन आता है, नाउन से पहले द आता है, तो उसका अर्थ होता है वह वही उस उसी। तो here is the book माने यह वही बुक है, या यही वह बुक है, ऐसे भी कह सकते हैं, वही कहो, here means यहाँ, यही, या यही कहोगे तब the means वह, यही वह किताब है, या ऐसे भी कह सकते हैं यह वही किताब, दोनों बात एक ही है, यही वह किताब है that you lent मी, जो तुमने मुझे लेंट मी दिया था। तो यहाँ जो तुमने मुझे दिया था, जो मतलब the book दिया था, तो वाक्य हम देखिए जोड़ रहे हैं तो बुक यहाँ नहीं लिखा जाएगा बुक के लिए, क्योंकि दैट लगा दिए, प्रोनाउन लगा दिए, तो इस तरह से ये प्रोनाउन होता है, जोड़ने का काम करता है। तो I hope आप रिलेटिव प्रोनाउन समझ गए होंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ इसके बारे में बताया गया कब कौन सा लगाना चाहिए, who which which that शब्दों के द्वारा प्रत्येक कार्य को देखा जाए। हु या हु शब्द हरी संज्ञा के स्थान प्रयोग हुआ है या सर्वनाम का कार्य कर रहा है, दो कथनों को जोड़ रहा है, समुच्चय बोधक कंजक्शन का काम कर रहा है। हु शब्द का दो कार्य होता है, सर्वनाम तथा समुच्चय बोधक, यानी कंजक्शन और प्रोनाउन दोनों। समुच्चय बोधक सर्वनाम कह सकते हैं अतः इसे, ठीक है, यानी कंजक्टिव प्रोनाउन भी कह सकते हैं, क्योंकि यह है प्रोनाउन लेकिन कंजक्टिव प्रोनाउन यानी कंजक्शन का भी काम कर रहा है, इसलिए रिलेटिव के साथ साथ इसका एक नाम कंजक्टिव प्रोनाउन भी आप कह सकते हैं।
फिर भी इसे रिलेटिव प्रोनाउन कहते हैं क्योंकि यह पहले आए हुई किसी संज्ञा की ओर संकेत करता है या उससे संबंध स्थापित करता है। यहाँ हरी संज्ञा हरी है, इससे पहले आई हुई संज्ञा को पूर्वगामी पूर्वगामी यानी एंटीसेडेंट। यहाँ भी एक जानकारी और भी आपको जानना चाहिए कि जो इससे पूर्व यानी कि रिलेटिव प्रोनाउन से पूर्व जो संज्ञा आती है उसको क्या नाम कहते हैं, एंटीसीडेंट कहते हैं, पूर्वगामी। ठीक है, तो अब जैसे यहाँ क्या कौन सा पूर्वगामी है, देखिए फू के पहले हरी एंटीसीडेंट है, दूसरे में पेन एंटीसीडेंट है, तीसरे में बुक। अब देखिए विद्यार्थियों को बताएँ कि विच और दैट वाक्य दो तीन में किस प्रकार रिलेटिव प्रोनाउन है, तो मतलब आपको बता ही दिया गया, ये बुक में ऐसा लिखा गया है बताने के लिए, तो मैं पहले बता दूँ। विच का पूर्वगामी कौन सा है ये भी आपको बताना तीन में, दैट का कौन सा है तो ये ऑलरेडी आपको बता दिया हूँ। ठीक है, जो कंजक्शन पहले नाउन है वही इसका पूर्वगामी। अब यहाँ देखते हैं संबंधवाचक सर्वनाम के रूप क्या क्या है, फॉर्म्स ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन। तो अब यहाँ हु कर्मकारक तथा संबंध कारक में भिन्न रूप है, मतलब हु के देखिए तीन तरह से इसका केस होता है। कर्म कारक मतलब एक्यूजेटिव केस भी कहते हैं, ऑब्जेक्टिव केस भी कहते हैं, संबंध कारक तो जेनेटिव केस का हो या पजेसिव केस का हो। तो नॉमिनेटिव कर्ता कारक देखिए हु क्या है, कर्ता कारक कर्ता की जगह आता है, तो हुज जो है जेनेटिव कारक संबंध कारक के रूप में आता है, और एक्यूजेटिव केस में हुम का प्रयोग होता है। ठीक है, तो हु का ऑब्जेक्टिव केस क्या है, हुम। और देखिए कभी कभी हु का प्रयोग भी पहले किया जाता था, लेकिन हुम का प्रयोग भी प्योरली आपको करना चाहिए, कहीं कहीं हु का प्रयोग भी मिल जाता है आपको, जैसे ऑब्जेक्ट की जगह। This is the boy who works hard, या वही लड़का जो कठिन परिश्रम करता है, जो मतलब लड़का, तो ये who subject का काम करा, देखिए बार बार। दूसरे में दिस इज द बॉय, या वही लड़का है हुज एक्सरसाइज, जिसकी एक्सरसाइज इज डन वेल, अच्छे ढंग से की गई। तो हुज क्या है आपका जो है जेनेटिव केस यानी पजेसिव केस भी कहते हैं जिसको, संबंध कारक है। क्यों? क्योंकि इसके बाद नाउन आया तो नाउन से ये संबंध कारक है, ये पजेसिव एडजेक्टिव का काम कर रहा है, है तो प्रोनाउन है, लेकिन यहाँ नाउन अपने साथ ले रहा है इसलिए इसको पजेसिव एडजेक्टिव भी कहते हैं। हुम क्या है, दिस इज द बॉय, यह दिस इज द बॉय या गर्ल, यही वह लड़का है या लड़की। हुम ऑल प्रेज, जिसकी सभी प्रशंसा करते हैं, हु ऑल प्रेज, जो सबके द्वारा प्रशंसा की जाती है, ऐसे भी कह सकते हो। ये हु ऑल प्रेज ऑब्जेक्ट काम कर रहा है, हुम तो ऑब्जेक्ट ऑलरेडी ही है, तो ये हुम का प्रयोग ही ज़्यादा करना चाहिए, लेकिन हु का प्रयोग भी कहीं कहीं आपको मिल जाता है। तो इस तरह से पुराने इंग्लिश में ज़्यादा इसका यूज होता था। तो इस तरह से आपको जो है nominative case who, possessive case whose, objective case whom है, कहीं कहीं हु भी आपको प्रयोग मिल जाता है, स्पेशली हुम ही है, आपको करना चाहिए अपने हिसाब से। तो इस तरह से यह व्हिच का प्रयोग कहाँ होता है, व्हिच कर्ता कारक और कर्म कारक में एक ही रूप है, यानी व्हिच चाहे सब्जेक्ट की जगह आए चाहे ऑब्जेक्ट की जगह, दोनों व्हिच का व्हिच ही होता है। जैसे हु का हुम होता है, व्हिच का और कुछ नहीं होता, व्हिच ही रहता है। तो this is the house which belongs to my uncle, यह वही घर है जो मेरे, बिलोंग्स टू माने का होना या से संबंधित हो, जो मेरे अंकल का है या मेरे अंकल, अंकल से संबंध रखता है। व्हिच सब्जेक्ट है यहाँ, बिलोंग्स के तुरंत वर्ब इसके बाद आया। This the house which my uncle build, वह घर जो मेरे अंकल ने बनवाया था। ठीक है, तो कास्ट हिम R S three lakh fifty thousand, उसकी कीमत जो है तीन लाख पचास हज़ार। विच का संबंध कारक नहीं होता है क्यों, किंतु हुज का प्रयोग ऑफ which के लिए होता है। मतलब विच का संबंध कारक अलग से नहीं बना है, इसका सिनोनिम जो है ऑफ which होता है। ऑफ which माने जिसका, हुज माने भी जिसका होता है। इस तरह से एक ट्रायंगल, एक त्रिकोण, हुज थ्री साइड, जिसके तीनों साइड, तीनों पक्ष आर इक्वल बराबर होते हैं, is called an equilateral triangle, ठीक है, उसे त्रिभुज कहते हैं, ठीक है ना। जिसके इस तरह से हुज माने जिसका, ट्रायंगल मतलब त्रिकोण, एक त्रिकोण जो है इसके तीनों साइड जो है बराबर होते हैं, उसे जो है इस तरह से त्रिभुज कहते हैं। दैट के एक वचन और बहुवचन में कर्ता कारक और कर्म कारक के रूप में समान है। दैट का भी ऐसे आप, ठीक है, एक वचन हो या बहुवचन हो, कर्ता कारक या कर्म समान रूप है। He that is accountant is rich, वह जो कंटेंट माने यहाँ संतुष्ट होगा, और इसका एक अर्थ होता है पाठ्यक्रम भी होता है, लेकिन यहाँ संतुष्ट, वह जो संतुष्ट होता है is rich, वह क्या होता है, अमीर होता है, ठीक है। तो अनौपचारिक प्रयोग में हुम के स्थान पे हुआ था। अनौपचारिक मतलब क्या, जो ऑफिशियल ना हो, मतलब बोलचाल की भाषा में। देखिए बताया नहीं थे आपको, हु का ऑब्जेक्टिव केस हुम ही होता है, लेकिन बोलचाल की भाषा में हु का प्रयोग भी लोग कर देते हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है। आपको हुम का ही प्रयोग करना है ऑब्जेक्टिव केस में, हु का प्रयोग नहीं करना है, क्योंकि ये इनफॉर्मल होते हैं, मतलब अनौपचारिक। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि आज रिलेटिव प्रोनाउन किसे कहते हैं इसके बारे में, स्पेशली इसमें who, whom, whose, which, that ये होते हैं, जिसको बता दिया गया कि हु का प्रयोग जो है हु व्यक्तियों के लिए होता है, हुम भी व्यक्ति के लिए लगता है, हुज का प्रयोग व्यक्ति वस्तु दोनों के लिए लग सकता है, और दैट का प्रयोग भी वस्तु के लिए या किसी बात के लिए लगता है, विच का प्रयोग व्यक्ति वस्तु दोनों के लिए लग सकता है, लेकिन वो विच का प्रयोग अक्सर सिलेक्शन का भाव भी प्रकट करता है। इस तरह से इनका प्रयोग था। चलिए और आगे प्रोनाउन देखते हैं। आइए अब देखते हैं हम इंट्रोगेटिव प्रोनाउन। इंट्रोगेटिव प्रोनाउन में किसे कहते हैं इसको जान लीजिए। जो प्रोनाउन वाक्य में के प्रारंभ में आकर प्रश्न पूछने का कार्य करते हैं उसे हम इंट्रोगेटिव प्रोनाउन कहते हैं। इनका काम क्या होता है, वाक्य के प्रारंभ में आकर प्रश्न पूछना, ठीक है। जैसे देखिए हु इज़ देयर, वहाँ कौन है, हु आर यू, तुम कौन हो। तो इस तरह से वाक्य के शुरू में आके प्रश्न पूछ रहे हैं। अभी आप हु का प्रयोग देखते थे, वाक्य के बीच में आके दो वाक्य को जोड़ने का काम किए थे, तो रिलेटिव प्रोनाउन कहलाए थे। लेकिन यहाँ क्या है, वही प्रोनाउन वाक्य के प्रारंभ में आके प्रश्न पूछने का कार्य कर रहे हैं, इसलिए इंट्रोगेटिव प्रोनाउन कहते हैं। इसलिए जो प्रोनाउन वाक्य के शुरू में आके प्रश्न पूछने का कार्य करते हैं इंट्रोगेटिव प्रोनाउन कहते हैं। जैसे हु इज़ देयर, इसमें हु प्रोनाउन वहाँ कौन है, तो मतलब हु के जगह उत्तर में आएगा देयर इज़ मोहन, वहाँ राम है, मोहन है, तो नाम तो नहीं आया है तो नाम के बदले में हु आया। तो जब तक किसी का नाम नहीं आ रहा तब तक हु ही यहाँ सब्जेक्ट का काम कर रहा है। तो हु आर यू, तुम कौन हो, तो आप कह सकते हो I am Ravi, I am Sohan, कुछ भी कह सकते हो। तो नाम नहीं कह रहे हो तो उसके बदले में हु का प्रयोग किया गया है। Who subject का भी काम कर रहा है यहाँ, प्रश्नवाचक सर्वनाम का भी काम कर रहा है।
अबाउट होम किसके बारे में आर you talking, तुम बात कर रहे हो, या ऐसे कहते who are you talking about, तुम किसके बारे में बात कर रहे हो। देखिए अबाउट शुरू में आएगा तो हु का प्रयोग हम नहीं कर सकते, तब हुम ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग कर, कर, करना पड़ेगा। अगर हु शुरू में लाओगे तो बारे में अंग्रेजी अबाउट लास्ट में लिखा जा सकता है। जैसे पैसिव वॉइस में जैसे आप बाय हुम करते हो या तो हु करते हो तो लास्ट में बाय लगाते हो, वही। हुम डू यू वांट, तुम किसको चाहते हो, या हु डू यू वांट, तुम किसको चाहते हो। हुज इज़ दिस बुक, किसकी यह किताब है, या विच इज़ द हाउस, घर कौन सा है। तो इस तरह से what will all the neighbours से, सभी पड़ोसी क्या कहेंगे। तो इस तरह से सभी वाक्यों हम देख रहे हैं हु, हुम, हुज, विच, इन सभी वाक्य के शुरू में आके प्रश्न पूछने का काम कर रहे हैं, इसलिए ये प्रश्नवाचक सर्वनाम है, इसमें और कुछ नहीं है। हाँ, एडजेक्टिव आगे पढ़ेंगे तो, या एडजेक्टिव आप पढ़े होंगे, पीछे पढ़ाया भी गया था, तो उसमें क्या है कि यही प्रोनाउन विच, व्हाट, इनके तुरंत बाद अगर नाउन आ जाएगा तो इनको हम नाम दे देंगे इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव। जैसे विच इज़ द हाउस, तुम्हारा घर कौन सा है, विच मीन्स कौन सा, सिलेक्शन का भाव प्रकट करता है। ऐसे भी कह सकते हैं विच हाउस, कौन सा घर, इज़ योर्स, तुम्हारा है, कौन सा घर तुम्हारा। तो अब यहाँ विच के बाद तुरंत नाउन आ गया तो विशेषता बतला रहा, तो ये आपका इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव हो जाएगा। ठीक है। अब व्हाट इज़ द मैटर, क्या बात है। अगर यही कह दें कि हम व्हाट प्राइस, क्या कीमत, ठीक है, did you pay for it, तुम इसके लिए दिए, तुम इसके लिए क्या कीमत दिए, क्या कीमत चुका है। तो व्हाट के बाद अगर तुरंत प्राइस आ जाएगा, कुछ भी आ जाएगा, व्हाट मैटर वाज देयर, वहाँ पर क्या मामला था, तो इस तरह से तो ये प्राइस आ गया, मैटर आ गया, कोई भी आ गया, यानी नाउन से पहले अगर आ जाएगा तब उसके बाद वर्ब लगेगा, वहाँ क्या कीमत थी, वहाँ क्या मामला, तो ये इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव कहलाएगा। तो इस तरह से आप समझ सकते हो। आई होप समझ में आ गया होगा। अब यहाँ देखिए कुछ नीचे और भी जानकारी आपको दिया गया है। यह देखिए कि दिए तिरछे लिखे सर्वनाम में संबंध कारक सर्वनाम के समान हैं, संबंध कारक मतलब वही रिलेटिव प्रोनाउन के समान है, किंतु उनसे उससे भिन्न कार्य कर रहे हैं, यानी ये प्रश्न पूछने के लिए प्रयुक्त हुए हैं, इसलिए इन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहा गया जाता है। निम्नलिखित वाक्यों में प्रश्नवाचक सर्वनाम अप्रत्यक्ष प्रश्न पूछने के लिए प्रयुक्त हुए हैं। तो नीचे जो हम वाक्य देख रहे हैं, I asked who was speaking, मैंने पूछा हु वाज स्पीकिंग कि कौन बोल कौन बोल रहा था। आई डू नॉट नो, मैं नहीं जानता हूँ। हु इज़ देयर, वहाँ कौन है। Tell me what you have done, मुझे बताओ कि तुम क्या किए हो। तो ये इनडायरेक्ट क्वेश्चन जिसको कहते हैं, अप्रत्यक्ष प्रश्न पूछने के लिए, मतलब इनडायरेक्ट क्वेश्चन। जैसे आप इनडायरेक्ट जब बनाते हैं तो आस्क्ड बाद हु लगाते हैं, डब्ल्यू एच को से ही हम वाक्य को बना देते हैं, तो वो उसके बाद तुरंत देखिए, ठीक है, इनडायरेक्ट में जो है ये कंजक्शन का भी काम कर रहे हैं, इसलिए यहाँ प्रश्नवाचक वाक्य नहीं लगेगा। तो जब इनडायरेक्ट में जब इनका प्रयोग होगा तो इनके साथ वाक्य में प्रश्नवाचक नहीं लगता, क्योंकि ये कंजक्शन का भी काम करते हैं। तो इस तरह से इनडायरेक्ट प्रश्न के लिए भी इनका प्रयोग होता है। तो आई होप आप प्रोनाउन समझ में आ गए होंगे।
तो आगे आपको जो है वर्ब का चैप्टर पढ़ाया जाएगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें ऐसे यूजफुल वीडियो पाने के लिए। बाकी वर्ड पावर की भी वीडियो हम अपने चैनल पे डाल चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाइए, S S C, T G T, P G T, TET किसी भी एग्जाम के लिए सिनोनिम्स एंटोनिम्स आपको मिल जाएंगे। बीए के क्लास के लिए भी सिनोनिम्स एंटोनिम्स सब कुछ अपलोड हैं, बाकी कंपटीशन के लिए भी इसमें आगे अपलोड किया जाएगा, इसलिए चैनल से जुड़ें। किसी भी एग्जाम के लिए जिसमें इंग्लिश आती है, अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप कमेंट करके हमको बता सकते हैं, उसकी वीडियो आपको जैसे समय मिलेगा बना दी जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।